Okay, so I hope सारे के सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो 2021 के प्रीलिम्स के लिए ही यहाँ पर आए हैं। एंड आज का जो हमारा लेक्चर रहने वाला है that is gonna be very very important आप लोगों के 2021 का जो प्रीलिम्स होने वाला है उसके लिए। सी, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता देता हूं कि हम लोग जो इकोनॉमिक सर्वे पढ़ रहे हैं उसको हम लोग किस तरीके से पढ़ रहे हैं। हम लोग इंट्रोडक्शन तो देखेंगे ही इकोनॉमिक सर्वे का, एंड then chapter wise हम लोग उसको वॉल्यूम वाइज में पढ़ेंगे। सी, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आप इकोनॉमिक सर्वे को देखते हैं तो इकोनॉमिक सर्वे जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के थ्रू रिलीज होता है वो दो अलग अलग वॉल्यूम्स में रिलीज होता है। पहले वॉल्यूम में बेसिकली हमें यहाँ पर if you can see here, पहले वॉल्यूम में, इस इकोनॉमिक सर्वे के पहले वॉल्यूम में हमें यह बताया जाता है कि जो एनालिसिस किया जा रहा है इकोनॉमिक पे बेस पे, उस पे चैलेंजेस कितने हैं पॉलिसी मेकिंग और टूल से रिलेटेड।
एक हमें ग्लास चाहिए। देख लो, मैं बताती हूँ।
लेकिन अगर आप उसी इकोनॉमिक सर्वे के वॉल्यूम 2 को देखते हैं तो ये बताया जाता है कि जितने भी सेक्टर्स हैं इंडियन इकोनॉमी में, चाहे वो प्राइमरी सेक्टर हो, सेकेंडरी सेक्टर हो या टर्शरी सेक्टर हो, सारे के सारे सेक्टर्स में जो रिसेंट डेवलपमेंट हुए हैं उसकी वजह से किस तरीके के चैलेंजेस आए हैं। अब हम सभी लोगों को पता है कि इकोनॉमी जो है लॉकडाउन की वजह से या पैंडेमिक की वजह से बहुत ज्यादा इफेक्ट की है, तो ये कहीं ना कहीं economic survey health care, economy और पैंडेमिक का एक ट्रायंगल कनेक्ट करके अपना एक इकोनॉमिक सर्वे प्रिपेयर करता है। तो पहले में हम लोग पॉलिसी मेकिंग्स को देखते हैं और सेकंड नंबर पे हम लोग उसके चैलेंजेस को देखते हैं। ये तो हम लोगों ने इकोनॉमिक सर्वे की बात की किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इकोनॉमिक सर्वे हम लोग पढ़ रहे हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने पर इकोनॉमिक सर्वे हमारी सिविल सर्विसेज की एग्जाम में काम में नहीं आएगा। सी, इकोनॉमिक सर्वे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स और मेंस के लिए, हम सभी लोग जानते हैं। लेकिन जब हम इकोनॉमिक सर्वे का वॉल्यूम 1 और वॉल्यूम 2 देखते हैं, अगर उसको डिटेल में पढ़ते हैं तो हमें यह समझ में आता है कि जो वॉल्यूम 2 है, फिलहाल मैं सिविल सर्विसेज के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूं बाय the way, जो वॉल्यूम 2 है वो कंप्लीटली मेन से रिलेटेड होता है, क्योंकि हम लोग यहां पर उसके चैलेंजेस की बात करते हैं, राइट। लेकिन अगर हम लोग वॉल्यूम 1 की बात करते हैं तो जो पॉलिसी मेकिंग टूल्स हैं, यानी जिस तरीके की प्रॉब्लम्स आई थी और किस तरीके की पॉलिसीज को बनाया गया था, वो हमें वॉल्यूम 1 में देखने को मिलता है। सो फ्रैंकली स्पीकिंग, अगर आपका जो वॉल्यूम 1 और वॉल्यूम 2 है, वॉल्यूम 2 कंप्लीटली मेंस के सिलेबस पर बेस्ड ऐसा दिखाई देता है जो जीएस पेपर 3 के अंडर आता है। लेकिन अगर आप वॉल्यूम 1 देखते हैं तो वॉल्यूम 1 में भी आपको थोड़ा बहुत पोर्शन, 50% पोर्शन अराउंड मेंस के आसपास का दिखता है, लेकिन बचा हुआ जो 50% पोर्शन है वो हमारे प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की जो हमारी क्लास रहने वाली है वो इकोनॉमिक सर्वे के वॉल्यूम 1 का वो 50% रीजन, वो 50% सिलेबस या वो 50% एरिया जो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, उस पर हम लोग यहां पर फोकस करने की कोशिश करेंगे, राइट।
चलिए, तो यहां पर हम लोग पहले थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन देख लेंगे, then हम लोग चैप्टर वाइज देखते चलेंगे। जो 10 चैप्टर्स हैं वॉल्यूम 1 में, जो हमारे प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें वो मटेरियल जो आपके काम का नहीं है वो ऑलरेडी हम लोगों ने एडिट कर दिया है। तो मार्केट में जिस तरीके से आपको इकोनॉमिक सर्वे 100-100 200-200 पेज के मिलते हैं, उतना आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। हमने बहुत कम वर्ड्स में, बहुत लिमिटेड वर्ड्स में इकोनॉमिक सर्वे को यहाँ पर कंसाइज किया है, बिना उसकी क्वालिटी को ड्रॉप किए, ताकि आपके प्रीलिम्स की प्रिपरेशन बहुत जल्दी और बहुत आसानी से हो जाए। सो ये जो हम लोग प्रीलिम्स के हिसाब से हम अपना इकोनॉमिक सर्वे देखने वाले हैं, इसमें हमें 2-3 तरीके की जो चीजें हैं वो ध्यान रखनी है। पहली चीज, हमें हर चैप्टर की थीम पढ़नी है, क्योंकि हर चैप्टर की जो थीम है वो खुद में कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन फॉर्म करती है खुद में। पॉइंट नंबर 2, इकोनॉमिक सर्वे में जो पॉलिसी मेकिंग हमें यहाँ पर दिखाई देगी, यानी बहुत सारी जो स्कीम्स हैं या फिर बहुत सारी जो योजनाएं हैं गवर्नमेंट की, वो हमें दिखाई देंगी, उनके बारे में हमें पढ़ना है। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट नंबर 3, ये जो वॉल्यूम 1 में 10 चैप्टर्स आए हैं, इन 10 चैप्टर्स में आपको बहुत सारी इकोनॉमी की नई नई टर्मिनोलॉजीज देखने को मिलेंगी जो आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम इन 3 पॉइंट्स पर फोकस करेंगे और कोशिश करेंगे कि ये जो वॉल्यूम 1 है जो आपके प्रीलिम्स के सिलेबस को कवर करता है, वो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम के रिजल्ट को भी सेटिस्फाई करे। Fair enough. चलिए, तो अब हम लोग शुरू करते हैं। I would please, हाँ जी सर, इसका पीडीएफ आपको मिलेगा 110%। ये जो पीडीएफ आपको दिख रहा है ये पीडीएफ आपको मिलेगा। एक एक चीज आपको नोट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लेक्चर खत्म होने के तुरंत बाद you will get the PDF. लेकिन इसके साथ साथ I would request you कि अपने साथ प्लीज नोटबुक और पेन लेकर बैठिए, क्योंकि कुछ चीजें मैं एक्स्ट्रा भी ऐड करूंगा इस इकोनॉमिक सर्वे में, ठीक है। So when I would be teaching you through this PDF, तो ये पीडीएफ ही आपके सामने रहेगा, लेकिन जब मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा चीजें बताऊंगा सो हम लोग नोट पैड पर पहुंच जाएंगे। तो नोट पैड पर जब हम लोग पहुंचेंगे तो जो मैं यहाँ पर लिख रहा हूं या बता रहा हूं, प्लीज उसको भी आप लोग नोट करते जाइएगा, ठीक है ना। तो दो तरीके के नोट्स अपने पास रखिएगा, पीडीएफ वाला भी तो you will get, but extra वाला भी, राइट। <clears throat> चलिए, सो अब टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं, क्योंकि आपको भी बाकी सब्जेक्ट्स का रिवीजन करना ही है। चलिए, पहले हम लोग इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। I would like to ask you that you guys are comfortable in completely English या फिर आप बाइलिंगुअल चाहते हैं, हिंदी और इंग्लिश बोथ में, what ever you से, आप प्लीज मुझे मैसेज करके स्क्रीन पे बता दीजिए you guys are completely okay with English या फिर बाइलिंगुअल आप लोगों के लिए ज्यादा कंफर्टेबल रहेगा। बाइलिंगुअल, ओके, नो प्रॉब्लम, ठीक है। If you are okay with both, so we'll go with bilingual, right. चलिए, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि इकोनॉमिक सर्वे होता क्या है। See, it is an annual document prepared by Department of Economic affairs, finance ministry under chief economic adviser. तो ये जो इकोनॉमिक सर्वे होता है ये एक एनुअल डॉक्यूमेंट होता है जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर एक डिपार्टमेंट आता है जिसे हम लोग डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स कहते हैं, वो प्रिपेयर करता है। और ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स जो ये डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करता है, यहां पर जो मेजर एडवाइस ली जाती है वो किसकी ली जाती है सर? वो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर की एडवाइस ली जाती है। तो ये तीनों के तीनों जो चीजें हैं, economic affairs department, finance ministry and chief economic adviser, ये तीनों यहां पर इंपॉर्टेंट हैं। नाउ अब ये जो हमारा इकोनॉमिक सर्वे है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, ये दो वॉल्यूम्स में पूरी तरीके से डिवाइडेड है। वॉल्यूम 1 अगर हम लोग देखें तो यहां पर साफ साफ लिखा है that it provides evidence based economic analysis of challenges of policy making and tools. तो वॉल्यूम 1 में हमें यह पता चलता है कि जो हम लोग इकोनॉमी का एनालिसिस कर रहे हैं उसमें जो चैलेंजेस आ रहे हैं, उसमें जो पॉलिसी मेकिंग है और जो टूल्स हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, पेंडेमिक आया, लॉकडाउन लगा, इकोनॉमी की हालत खराब हो गई। तो अब इस इकोनॉमी की जो हालत खराब हुई है उसे हमें सुधारना तो है ना। तो हमारे पास दो तरीके हैं किसी भी इकोनॉमी को सुधारने के लिए, एक होता है पॉलिसी मेकिंग और एक होते हैं टूल्स। पॉलिसी मेकिंग का मतलब होता है वो स्कीम्स जो गवर्नमेंट लेकर आती है वेलफेयर के लिए या इकोनॉमी को अच्छा करने के लिए। जैसे पेंडेमिक था, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी तरीके से बिगड़ गया था, तो आयुष्मान भारत 2.0 और आयुष्मान भारत 3.0 आया। So it was a kind of a thing जो लोगों को बेसिकली कम से कम हेल्थ के दौरान तो सिक्योर कर ही रहा है। प्लस ऐसी स्कीम्स जो बड़े बड़े बिजनेसमैन को या फिर छोटे बिजनेसमैन को या फिर मीडियम लेवल के बिजनेसमैन को सब्सिडी प्रोवाइड कर रही है टैक्स में, तो इससे क्या होगा, जो इन्वेस्टर्स हैं वो बहुत ज्यादा इंकरेज होंगे पेंडेमिक में भी पैसा इन्वेस्ट करने में, तो इकोनॉमी को थोड़ा सा बूम मिलने के चांसेस हैं। तो ये हो गई पॉलिसी मेकिंग, जब गवर्नमेंट स्कीम्स लाती है इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, that's what we call policy making, right. लेकिन जब हम टूल्स की बात करते हैं, तो हम लोग ट्रेडिशनल इकोनॉमी में चले जाते हैं, जिसे हम लोग फिस्कल पॉलिसी या मॉनेटरी पॉलिसी के नाम से जानते हैं। तो गवर्नमेंट की स्कीम्स के अलावा भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और फाइनेंस मिनिस्ट्री कुछ कुछ चेंजेस करती हैं अपने ट्रेंड में कि भाई रिवर्स रेपो रेट कम कर दिया या फिर रेपो रेट बढ़ा दिया या कैश रिजर्व रेशो कम कर दिया, या फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री ने बोला कि हम लोग टैक्स का स्लैब कम कर देंगे या गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर कम कर देंगे। तो ये इंटरनल प्लानिंग है जो लोगों के लिए नहीं है, जो गवर्नमेंट खुद के लिए कर रही है कि हम लोग अपने लेवल पे ऐसा कोई काम करेंगे कि भाई इकोनॉमी अपने आप अच्छी होनी शुरू हो जाए। तो उसे हम लोग क्या कहेंगे सर? टूल्स कहेंगे। तो वॉल्यूम 1 में हमें पढ़ना ही यही है कि जो चैलेंजेस आए थे उनको सॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट ने किस तरीके की इकोनॉमिक पॉलिसी अपनाई, किस तरीके की स्कीम या पॉलिसी मेकिंग लाई और किस तरीके के टूल्स को एक्सेप्ट किया। यही प्रीलिम्स के लिए हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो टूल्स हमें पैंडेमिक के टाइम पे देखने को मिले वो ट्रेडिशनल इकोनॉमी में हमें देखने को नहीं मिलते। तो गवर्नमेंट के लिए तो वो पुरानी चीज है, गवर्नमेंट को हमेशा से पता था कि हाँ ऐसी कोई सिचुएशन आएगी तो हम कर सकते हैं। But as civil servant aspirants जो टूल्स गवर्नमेंट ने या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लाए थे वो तो हमारे लिए नई टर्मिनोलॉजीज हो गई ना, वो तो हमारे लिए नए वर्ड्स हो गए जिसकी डेफिनेशन हमको देखनी पड़ेगी, तो वो कहीं ना कहीं प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो गया। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड इस इकोनॉमिक सर्वे को प्लीज दो अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए। एक गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए क्योंकि वो इकोनॉमी को सुधारना चाह रही है, और एक खुद के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए कि गवर्नमेंट ने सुधारने में जो एफर्ट्स डाले वो हमारे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। So try to be very clear on that. Fair enough. चलिए अब अगर हम लोग वॉल्यूम 2 देखते हैं तो वॉल्यूम 2 में साफ साफ लिखा है, it reviews recent developments in major sectors economy with a focus on challenges faced due to pandemic this year. तो जो सेकेंड वॉल्यूम है उसमें सिर्फ और सिर्फ यहां पर पैंडेमिक प्लस जो डेवलपमेंट हुए हैं प्लस जो चैलेंजेस फेस किए हैं उसके बारे में बताया गया। तो वॉल्यूम 2 में यह बताया गया कि पैंडेमिक आया तो बहुत सारे चैलेंजेस आए और उन बहुत सारे चैलेंजेस के होते हुए भी हम लोगों ने डेवलपमेंट किस तरीके से किया। तो ये जो वॉल्यूम 2 है आपको सीधे सीधे मेंस की तरफ लेके जाता है और जो वॉल्यूम 1 है वो सीधे सीधे आपको प्रीलिम्स की तरफ लेके जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हम लोग मेंस का नहीं पढ़ेंगे सर, हम लोग मेंस का बिल्कुल पढ़ेंगे क्योंकि मेंस भी आप लोगों को क्लियर करनी है, लेकिन रिसेंट जो टारगेट है वो हमारा प्रीलिम्स का है। तो फिलहाल के लिए हम लोग वॉल्यूम 2 पे फोकस नहीं करेंगे। वॉल्यूम 2 में कुछ ऐसी चीजें थी जो प्रीलिम्स की थी, उसे मैंने नोट्स में ऑलरेडी ऐड कर दिया है। तो फिलहाल के लिए हम लोग वॉल्यूम 1 पे फोकस करेंगे जो आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी पे आपको ध्यान देना चाहिए। एक बार आपका प्रीलिम्स हो जाए then हम लोग 10 अक्टूबर के 2 या 3 दिन बाद ही जो वॉल्यूम 2 का इकोनॉमिक सर्वे है जो मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है उसकी भी एक लाइव क्लास ले लेंगे। I guess this is fair enough, right? <clears throat> चलिए सर, अब हम लोग सीधे अपने चैप्टर्स पर आते हैं। चलिए अब इकोनॉमिक सर्वे का जो हमारा चैप्टर 1 है उसे ध्यान से देखते हैं। Saving lives and livelihoods amidst a once in a century crisis. ये जो चैप्टर 1 है ये कहने की कोशिश कर रहा है कि once in a century crisis, once in a century crisis basically क्या है कि हम लोग इसको कोविड-19 के बारे में बात कर रहे हैं। ये once in a century crisis जो लिखा है इसे आप नोट कर सकते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आपके मेंस की एग्जाम में ये काम आ सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि pandemic, lockdown, economy, health infrastructure के बारे में कभी ना इस आने वाले मेंस में सवाल तो वो पूछेगा ही पूछेगा। तो ये आपके लिए एक अच्छी लाइन हो सकती है, आप कहीं पे भी चिपका सकते हो अपने आंसर में, once in a century crisis. ठीक, तो ये जो once in a century crisis आया है कोविड-19, इसमें चैप्टर 1 में इस बारे में बात की जा रही है, saving lives and livelihoods. Lives का मतलब क्या होता है? लोगों की जान बचाना, सारे लोग मर रहे थे, लोगों की जान बचाना, सेविंग लाइव्स। और दूसरा क्या कह रहा है सर? सेविंग लाइवलीहुड्स, मतलब इकोनॉमी बचाना, मतलब लाइवलीहुड यानी लोगों की जीवनी, जीवन यापन जिसे हम लोग कहते हैं। Fair enough. तो लोगों की जिंदगी कैसे बचानी है और इकोनॉमी को कैसे बचाना है, इस बारे में हमारा ये पहला चैप्टर है। ठीक, हर चैप्टर की थीम भी आपको पता होनी चाहिए। अब हम लोग पहले इसमें से थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, then फिर पेपर वन चैप्टर 1 में कुछ अलग पॉइंट्स हैं जो बेसिकली अलग से मैंने नोट्स बनाए हुए हैं, उसको भी हम लोग देखेंगे कि कौन सी टर्मिनोलॉजीज हैं जो चैप्टर 1 के लिए इंपॉर्टेंट थी। तो पहले हम लोग ये देख लेते हैं। Lockdown resulted in 23.9% contraction in GDP in quarter 1। हम सभी लोगों को पता है कि जो क्वार्टर 1 में जो जीडीपी है वो 24% तक गिर गई थी, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पर बिजनेस ही नहीं हो रहा है, लोग पैसा ही खर्च नहीं कर रहे हैं, पूरी तरीके से देश बंद है, इकोनॉमी ठप है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर बहुत ज्यादा माइनस में जाएगा। I hope मुझे आप लोगों को जीडीपी की डेफिनेशन बताने की जरूरत नहीं है, बट इवन then एक नॉर्मल सा डेफिनेशन हम लोग ले लेते हैं। एनसीईआरटी की जो डेफिनेशन होती है वो बेस्ट होती है। जीडीपी क्या होता है? किसी भी एक टेरिटरी में, टेरिटरी आप कुछ भी ले लो, आप देश ले लो, आप स्टेट ले लो, आप शहर ले लो, गांव ले लो, घर ले लो, फिलहाल के लिए हम लोग देश लेके चलते हैं। तो किसी भी एक टेरिटरी में, किसी भी एक देश में एक फाइनेंशियल ईयर में, मतलब 1 अप्रैल से 31 मार्च, किसी भी एक टेरिटरी में, किसी भी एक फाइनेंशियल ईयर में जितने भी गुड्स और सर्विसेज, मतलब सामान और सेवा, गुड्स और सर्विसेज बेचे जाते हैं, उन सभी गुड्स और सर्विसेज का जितने बेचे गए हैं उन सभी के टोटल का जो फाइनल वैल्यू होता है या फाइनल वैल्यू का जो टोटल होता है उसे हम लोग ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहते हैं। ठीक है ना। तो क्वार्टर 1 में जो जीडीपी है वो -24% के आसपास चली गई थी, लेकिन अगर हम लोग क्वार्टर 2 की बात करें तो क्वार्टर 2 में फिर हम लोगों ने ग्रोथ दिखाई 7.5% तक हम लोगों ने उसको खींच लिया था। तो बेसिकली एक बार हम लोग 24 तक चले गए थे, फिर ग्रोथ लाके हम लोगों ने उसको 7.5 किया, तो ठीक है, इसको रिकवरी कह सकते हैं कि नहीं। पहले बहुत ज्यादा नुकसान हो गया था, अब कम नुकसान हुआ है, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे? रिकवरी। ये किस तरीके की रिकवरी है? Now there is a term for you, इसे हम लोग कहते हैं वी शेप्ड रिकवरी। अब वी शेप्ड रिकवरी क्या होती है सर? हम लोग डायग्राम से देखने की कोशिश करते हैं। See, this is your V shaped recovery. अगर आप यहां पे ध्यान से देखें तो ये देख सकते हैं यहां पे इकोनॉमी अच्छी चल रही थी और फिर बहुत अच्छा बूम आया लॉकडाउन से पहले, कोविड से पहले, जब तक ये कोविड नहीं आया था तब तक इकोनॉमी बहुत अच्छा काम कर रही थी। जैसे ही कोविड आ गया तो इकोनॉमी गिर गई।
इकोनॉमी फेल डाउन कितना सर? -24%। लेकिन अगले ही क्वार्टर में, वेरी नेक्स्ट क्वार्टर में हम लोगों ने इस गिरी हुई इकोनॉमी को क्या कर लिया सर? रिकवर कर लिया। तो आपकी इकोनॉमी जब बहुत अच्छी चल रही होती है और एकदम से वो गिर जाती है, लेकिन आप अपनी इकोनॉमी को संभाल लेते हो और तुरंत उसको फिर रिकवरी पे आप ला देते हो। तो इंडिया के पास इतनी एफिशिएंसी और कैपेबिलिटी तो है कि भाई हम अपनी इकोनॉमी तो कम से कम संभाल ही सकते हैं, ठीक है। तो ये जो आपको रिकवरी दिख रही है, जो क्वार्टर 1 और क्वार्टर 2 में आपको देखने को मिली थी, एकदम से इकोनॉमी गिरती है लेकिन फिर हम लोग उसको संभाल लेते हैं। तो इसे सर हम लोग क्या कहते हैं? वी शेप रिकवरी कहते हैं, ठीक। अब वी शेप रिकवरी पे आए हैं तो थोड़ा सा हम लोग दूसरी रिकवरीज के बारे में भी पढ़ लेते हैं जो आपके लिए शायद प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। If you can see, ये वी शेप रिकवरी हम लोगों ने देखा। आपकी एक और रिकवरी होती है जिसको हम लोग यू शेप रिकवरी बोलते हैं, as you can see here, ठीक है। यू शेप रिकवरी में भी क्या होता है कि रिकवरी होती है, ये जो मैं बोल रहा हूं ये आप चाहें तो लिख सकते हैं। वी शेप में रिकवरी एकदम से हो गई, यू शेप में भी रिकवरी होती है। यहां पर भी आप देख सकते हैं कि इकोनॉमी गिरी है लेकिन रिकवर कर रही है सर, ठीक। तो लेकिन जो यू शेप की रिकवरी है, ठीक, जो यू शेप की रिकवरी है वो वी शेप की रिकवरी से थोड़ी सी स्लो होती है, ठीक है। If you can see here, V shape और यू शेप को अगर आप कंपेयर करें, ये इकोनॉमी गिरी और एकदम से ऊपर आ गई, मतलब ज्यादा टाइम लगा नहीं रिकवरी करने में। So this is your V shape recovery. लेकिन अगर आप यू शेप रिकवरी देखते हो तो थोड़ा सा ज्यादा टाइम लग गया रिकवरी करने में in comparison of V shape recovery. Fair enough sir. एक हम लोग देखते हैं swoosh, SWOOSH, swoosh recovery. यहां पर आप देखते हैं कि recovery longer than V shape and faster than U shape. तो ये जो स्वूश रिकवरी है, इसमें भी ऑब्वियसली इकोनॉमी गिरी है, ऑब्वियसली इकोनॉमी गिरी है, तभी तो वो रिकवरी होगी ना। तो इसमें जब रिकवरी गिरती है तो स्वूश में जो रिकवरी होती है वो वी शेप के कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा टाइम लेती है, वी शेप के कंपैरिजन में थोड़ा सा लॉन्गर जाती है, थोड़ा ज्यादा टाइम लेती है, लेकिन यू शेप के कंपैरिजन में जल्दी रिकवरी करती है। तो वी शेप और यू शेप के बीच के टाइम की जो रिकवरी होगी, वी बहुत जल्दी रिकवर किया, यू थोड़ा स्लो रिकवर किया, और स्वूश रिकवरी वो होगी जो वी और यू के बीच में रिकवर करेगी। Are you getting the point और नॉट? तो इसे हम लोग क्या कहेंगे सर? स्वूश रिकवरी कहेंगे, ठीक है। इसे भी आप लोग याद रखेंगे, ये भी आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है सर। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग जेड शेप की रिकवरी। ये सारा का सारा इकोनॉमिक सर्वे में टर्मिनोलॉजीज आई हैं, that's why it is important. Just give me a minute please. <clears throat> <clears throat> ओके, जेड शेप की रिकवरी हम लोग देखते हैं। Spending surge fuels GDP above pre crisis level. Z shape की रिकवरी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होती है, आप इस चीज को प्लीज ध्यान से समझने की कोशिश करिए। ये वाली जो लाइन है जिसपे मैंने ये रेड कलर किया हुआ है, ये मान लीजिए है नॉर्मल इकोनॉमी। नॉर्मल इकोनॉमी मतलब इकोनॉमी के फॉल डाउन होने से पहले जिस लेवल पे इकोनॉमी चल रही थी नॉर्मल लेवल पे, तो उसको हम लोग नॉर्मल इकोनॉमी बार बोलेंगे। सो क्या हुआ, यहां पे इकोनॉमी गिरी, लेकिन हमने तुरंत रिकवर किया। लेकिन जब हमने रिकवर किया तो नॉर्मल इकोनॉमी तक हम लोग नहीं लेके आए। इकोनॉमी गिरने से पहले जिस लेवल पे इकोनॉमी चल रही थी उससे भी हम लोग ऊपर लेके चले गए उसको। As you can see here, यहां पे इकोनॉमी गिरी, ये रिकवर हुई, नॉर्मल पे आई और रिकवर से और ऊपर चली गई। मतलब जितनी अच्छी हम लोगों ने एक्सपेक्ट किए थे रिकवरी, उससे कहीं ज्यादा अच्छी और इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई। लेकिन फिर ये ऊपर जाती है एंड then फिर ये गिरती है, लेकिन फिर गिरती है तो नॉर्मल लेवल पे ही आ जाती है। सो बड़ा सिंपल सा है, नॉर्मल इकोनॉमी चल रही है, वो गिरी, वो रिकवर हुई और बहुत ज्यादा रिकवर हो गई, नॉर्मल लेवल से भी ऊपर रिकवर हो गई, लेकिन उसके बाद फिर गिर गई और नॉर्मल लेवल पे आ गई। Are you getting the point और नॉट? ठीक है सर, तो इस तरीके की इकोनॉमी को हम लोग क्या कहते हैं sir? Z shape recovery. Fair enough. चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग डब्ल्यू शेप्ड रिकवरी पे। डब्ल्यू शेप्ड रिकवरी में भी आप लोग डायग्राम से देख सकते हैं कि ये नॉर्मल इकोनॉमी चल रही है, तो ये इकोनॉमी गिरती है, इकोनॉमी कवर होने की कोशिश करती है, रिकवरी की कोशिश करती है, इससे पहले कि वो नॉर्मल हो पाए। नो प्रॉब्लम शेख मरियम, कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो बीच में लैग हो रहा है तो हो सकता है कि वो नेटवर्क का इशू हो, आप कंटिन्यू करिए। अगर कोई ऐसा टॉपिक होता है जो छूट जाता है तो आप मुझे बता दीजिएगा, I will repeat that, कोई इशू की बात नहीं है, ठीक है, नो प्रॉब्लम। हाँ, और इस इकोनॉमिक सर्वे को मतलब मैं बाद में तो रिपीट कर ही दूंगा, और अगर प्रीलिम से पहले अगर आपको कोई डाउट्स आ गए तो आप एडमिनिस्ट्रेशन तक अपने डाउट्स पहुंचा दीजिएगा, तो आपको जो आपके डाउट्स हैं वो टेलीफोनिक मीडियम से आपके डाउट्स भी क्लियर कर दिए जाएंगे, तो ऐसा कोई इशू नहीं, ठीक है ना, you just relax about that, ठीक है। तो डब्ल्यू शेप रिकवरी में हम लोग देख रहे हैं <clears throat> कि यहाँ पे इकोनॉमी गिरी, फिर यहाँ पे इकोनॉमी ने रिकवरी करने की कोशिश की, लेकिन इससे पहले कि नॉर्मल लेवल पे वो जा पाती, वो फिर से एक और बार गिर गई, लेकिन फिर उसने फाइनली रिकवर कर लिया। तो इकोनॉमी अच्छी चल रही थी, पहले गिर गई, रिकवर करने की कोशिश की, लेकिन फिर से गिर गई, एंड then फिर फाइनली उसने अच्छे से रिकवर कर लिया। तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे sir? W shaped recovery, right. चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग एल शेप्ड रिकवरी में। अब एल शेप्ड रिकवरी बड़ी सी डिप्रेसिंग सी रिकवरी हमको यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे इकोनॉमी चल रही है, गिर गई, लेकिन कभी रिकवर ही नहीं कर पाई। जितनी वो इकोनॉमी में डिप्रेशन आया है उसी लेवल पे वो चली जा रही है, रिकवर कभी कर ही नहीं पा रही है। So you can see here L shaped recovery आप देख सकते हैं। ठीक, चलिए थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन पे आ जाते हैं हम लोग, क्योंकि वी शेप्ड हम लोगों ने रिकवरी से शुरू किया था। <clears throat> अब ये वी शेप्ड रिकवरी के बारे में वही लिखा है जो मैंने आपको बताया। It means economy bounces back quickly to its baseline before the crisis. कि मतलब क्राइसिस से पहले जिस लेवल पे इकोनॉमी चल रही थी उस पे वो बाउंस बैक कर लेती है, ठीक है ना। और फिर जो ग्रोथ है वो सेम रेट पे कंटिन्यू करती है। तो वही वी शेप रिकवरी जो मैंने आपको समझाया वो इकोनॉमिक टर्म में इसमें लिखी हुई है। ठीक, चलिए नेक्स्ट आते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। ओके, अब हम लोग यहाँ पे थोड़ी सी स्कीम्स की बात करते हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर आपको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना मिलेगी। मैं पॉलिसी मेकिंग की बात कर रहा था इंट्रोडक्शन में, तो ये वही पॉलिसी मेकिंग है जिसकी मैं बात कर रहा था। अब इस पॉलिसी मेकिंग में स्कीम्स आएंगी, तो ये कहीं ना कहीं <coughs> I am sorry, ये कहीं ना कहीं आपके जो पॉलिसी मेकिंग है उसमें तो काम आएगा, लेकिन आपका जो करंट अफेयर है उसको भी ये कवर करता है। तो जब लॉकडाउन लगा तो सीधी सी बात है, लोकल लेवल पे, रीजनल लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे बहुत ज्यादा डिसरप्शंस आए। इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो है पूरी तरीके से चरमरा गई। जो सप्लाई और डिमांड का पूरा फैक्टर चलता था वो पूरी तरीके से खत्म हो गया। लेकिन गवर्नमेंट को तो इसको कहीं ना कहीं कवर अप करना ही था, तो गवर्नमेंट ने कुछ स्कीम्स लॉन्च की। उसमें से एक स्कीम थी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, PMJKY, GKY। Obviously आप सभी लोगों ने इसके बारे में पढ़ा ही होगा, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे में स्पेशली इसमें दिया गया है कि जो गरीब हैं उनको कहीं ना कहीं वेलफेयर हमको करना है। तो क्या किया गया सर, इसमें फूड सिक्योरिटी दी गई, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जिसको हम लोग राशन दुकानें कहते हैं, सरकारी राशन दुकान, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड कर गई, फ्री में खाना खिलाया गया, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर दिया गया कि मतलब हम लोग जो गरीब हैं उनके अकाउंट में डायरेक्ट हम लोग पैसा दे देंगे। डायरेक्ट पैसा कैसे दे देंगे सर? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना को जनधन योजना से कनेक्ट किया गया, क्योंकि जनधन योजना में हम लोगों ने बहुत सारे अकाउंट खुलवाए थे, तो वो सारे के सारे अकाउंट गवर्नमेंट की स्कीम के अंडर खुले थे, तो गवर्नमेंट के पास पूरे अकाउंट्स का डाटा है ना, गवर्नमेंट को पता है ना कि कौन कितना गरीब है, किसके पास येलो कार्ड है और किसके पास येलो कार्ड नहीं है। तो जनधन योजना के डाटा का इस्तेमाल करते हुए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना में क्या किया गया, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर किया गया। किन लोगों को? जो विडोज हैं उनको, जिनको पेंशन मिलती थी उनको, और जो महिलाएं हैं उनको। Fair enough. इसके अलावा मनरेगा में एडिशनल फंड्स दिए गए कि मनरेगा में जो मजदूर काम कर रहे हैं कम से कम लॉकडाउन के टाइम पे उनके पास ज्यादा से ज्यादा पैसा आए। इसके अलावा जो डेप्ट पड़ा हुआ था बिजनेसमैन के पास और उनके पास लिक्विडिटी नहीं थी, लिक्विडिटी नहीं थी मतलब पैसा नहीं था, मनी नहीं था, मतलब कैश जो है वो फ्लो में नहीं था, उनको वो लिक्विडिटी प्रोवाइड करवाई गई और डेप्ट उनसे नहीं लिया गया, यानी कहीं ना कहीं एक तरीके से सब्सिडी दे दी गई उनके डेप्ट में। तो ये भी तो कुछ पॉलिसीज हैं जो इंडिया की इकोनॉमी को बेहतर बनाती हैं। तो इस तरीके की पॉलिसी मेकिंग यूज की गई, राइट। चलिए अब आते हैं हम लोग सर चैप्टर नंबर 2 पे, लेकिन उससे पहले हम लोग चैप्टर नंबर 1 पे थोड़ा सा नोटपैड पे देख लेते हैं। कुछ एक्स्ट्रा चीजें हैं जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि चैप्टर नंबर 1 में क्या इंपॉर्टेंट है। ये तो हम लोगों ने पीडीएफ में देखा, ये तो आपको मिल जाएगा। Now I would request you कि अभी जो मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ प्लीज उसको थोड़ा सा अपने रनिंग नोट्स के तौर पर भी प्लीज शामिल कर दीजिए। ग्रेसी कह रही है can we say India is actually going through L shaped economy since we have not yet reached the pre pandemic levels? नहीं ग्रेसी, हम लोग एल शेप्ड रिकवरी में नहीं जा रहे हैं। अगर आप <clears throat> इकोनॉमिक सर्वे पढ़ते हैं तो इकोनॉमिक सर्वे में क्लियरली ये लिखा हुआ है कि इंडिया की रिकवरी चालू हो चुकी है। आप पिछले क्वार्टर का इंडिया का जीडीपी तो देखिए, वो काफी पॉजिटिव जा रहा है, तो इंडिया की रिकवरी चालू हो चुकी है, वो एल शेप में बिल्कुल नहीं जा रहा है, ठीक है। अगर आपको इंडिया की, I would suggest you personally all of you students कि अगर आपको इंडिया की इकोनॉमी के बारे में पढ़ना है तो प्लीज न्यूज चैनल से मत पढ़िए इंडिया की इकोनॉमी के बारे में। आप इंडिया का जो इकोनॉमिक सर्वे है या राज्यसभा टीवी है या लोकसभा टीवी है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, ठीक है ना, द हिंदू या फिर इंडियन एक्सप्रेस, इनके जो न्यूट्रल आर्टिकल हैं, क्योंकि कुछ कुछ आर्टिकल उसमें भी थोड़ा सा पार्शियलिटी दिखा देते हैं। कुछ आर्टिकल ऐसे होते हैं जो गवर्नमेंट के बहुत ज्यादा फेवर में हो जाते हैं, कुछ आर्टिकल ऐसे होते हैं जो गवर्नमेंट के बहुत ज्यादा अगेंस्ट में हो जाते हैं। सो हम लोग फिलहाल के लिए एज अ UPSC एस्पिरेंट हमारे लिए सबसे जो भरोसेमंद चीज है वो इकोनॉमिक सर्वे ही है। तो हम लोग इकोनॉमिक सर्वे पे ही भरोसा करके चलते हैं और इकोनॉमिक सर्वे में क्लियरली कैपिटल वर्ड्स में लिखा गया है कि इंडिया की जो रिकवरी है वो बहुत अच्छी हो रही है एंड इंडिया की रिकवरी अब बूम तक भी जाएगी, बूम मतलब पॉजिटिव लेवल से भी और ऊपर जाएगी, ठीक है। आने वाले चैप्टर्स में वैसे वो हम लोग देखेंगे, ओके। अब इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू में आप सभी लोगों को पता है, जैसे एक ने बोला है कि इंडियन एक्सप्रेस में था, I know Indian express कई बार और द हिंदू भी कई बार जरूरत से कुछ एडिटोरियल्स ऐसे होते हैं जिसमें जरूरत से ज्यादा तारीफ हो जाती है, कुछ एडिटोरियल्स ऐसे होते हैं जिसमें जरूरत से ज्यादा क्रिटिसिज्म हो जाता है। तो न्यूट्रल आर्टिकल्स आपको कम ही देखने को मिलते हैं, but what to do, politics has entered everywhere. चलिए खैर कोई दिक्कत की बात नहीं है। हम लोग चैप्टर 1 पे आते हैं यहाँ पर। तो चैप्टर 1 में कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जिनके बारे में हमें पढ़ना है, इसको प्लीज रनिंग नोट्स में लिखिएगा, ठीक है। एक टर्मिनोलॉजीज पढ़ने को आई थी जो नहीं है, वो है non pharmaceutical, non, oh I am so sorry, Non pharmaceutical interventions, इसे हम लोग एनपीआई के नाम से भी जानते हैं। ठीक, अब अगर आप ये शब्द पहली बार पढ़ोगे पेपर में तो आपको ये लगेगा कि ये इसमें तो फार्मास्यूटिकल वर्ड आया है तो ये दवाइयों से रिलेटेड हो सकता है शायद, लेकिन सर ऐसा नहीं है, ये एक इकोनॉमिक टर्म है। नॉन फार्मास्यूटिकल <coughs> interventions का मतलब है कि जो पूरी की पूरी इकोनॉमी बंद कर दी गई, पूरी की पूरी इकोनॉमी बंद कर दी गई, मतलब जिस तरीके से लॉकडाउन लगा दिया गया, ठीक है ना, मतलब सब कुछ बंद हो गया, एवरीथिंग वाज क्लोज। जैसे कि आप स्कूल ले लीजिए या फिर आप एसेंशियल बिजनेस ले लीजिए, ठीक, या फिर आप ट्रैवल रेस्ट्रिक्शंस ले लीजिए। तो इकोनॉमी पे जिस तरीके का लोड आया और लॉकडाउन में हम लोगों ने जो जो चीजें की, ऑब्वियसली हम लोगों ने लोगों के वेलफेयर के लिए ही की थी, तो उस वजह से जो पूरा का पूरा आपको क्लोजर देखने को मिला है, सब कुछ बंद हो गया, वो चीज देखने को मिली है, उसे हम लोग नॉन फार्मास्यूटिकल इंटरवेंशन के नाम से जानते हैं। तो जिसने इकोनॉमिक सर्वे पढ़ा है उसी को समझ में आएगा, अगर कोई इकोनॉमिक सर्वे नहीं पढ़ के गया तो फार्मास्यूटिकल देख के यहाँ पे बोल देगा शायद दवाई वाली कोई चीज है, तो प्लीज इसको नोट कर लीजिए, ठीक है ना। एक और चीज है जो चैप्टर 1 में इंपॉर्टेंट थी, जो मुझे लगी और मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे की है। नोबेल प्राइज विनिंग रिसर्च हुई थी 2001 में। नोबेल प्राइज मतलब नोबेल प्राइज ऑब्वियसली मैं इकोनॉमी के ही नोबेल प्राइज की बात कर रहा हूँ क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे पढ़ रहे हैं हम लोग। नोबेल प्राइज विनिंग रिसर्च हुई थी, वो नोबेल प्राइज विनिंग रिसर्च किसने की थी? हैंसन और सार्जेंट ने, हैंसन एंड सार्जेंट ने 2001 में, और 2001 में ही इन दोनों को इकोनॉमी का नोबेल प्राइज मिला था। किस चीज के लिए मिला था, इस वो प्लीज लाइन लिख लीजिएगा। बेसिकली हैंसन एंड सार्जेंट ने ये कहा था, a policy focused on minimising losses in a worst case scenario when uncertainty is high. तो बेसिकली क्या है कि हार्सन और सार्जेंट ने 2001 में एक रिपोर्ट बनाई थी कि मान लीजिए ऐसी सिचुएशन आ गई इकोनॉमी से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड, किसी भी चीज से रिलेटेड कोई ऐसी सिचुएशन हो गई जो आउट ऑफ कंट्रोल है, हाथों से ही वो बाहर निकल चुकी है, मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरीके से उसे हैंडल करें, किस तरीके से उसका क्या समाधान निकाले, क्या सॉल्यूशन निकाले, मतलब अनसर्टेनिटी अलग लेवल पे जा चुकी है। तो हैंसन और सार्जेंट ने कहा कि अगर कभी कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है? गवर्नमेंट ये कोशिश कर सकती है कि जो लॉस हो रहा है, जो नुकसान हो रहा है, उसको मिनिमाइज किया जा सके, उसको कम से कम किया जा सके। और उसको मिनिमाइज कैसे करना है, उस नुकसान को कम से कम कैसे करना है, चाहे वो इकोनॉमी की बात हो या हेल्थ की बात हो या किसी भी चीज की बात हो। तो कोई भी ऐसी सिचुएशन जो हाथ से निकल चुकी है, आउट ऑफ कंट्रोल है, जो बिल्कुल भी सर्टेन नहीं शो हो रही है, उस सिचुएशन में, जैसे हमारी पैंडेमिक की सिचुएशन थी, उस सिचुएशन में गवर्नमेंट अपने लॉसेस को किस तरीके से मिनिमाइज कर सकती है, उस बारे में हैंसन और सार्जेंट की रिपोर्ट थी 2001 में, और इसी रिपोर्ट के लिए इन्हें नोबेल प्राइज मिला था 2001 में। I hope this is clear, right? अब मैंने आप लोगों से बात की कि इंडिया ने बेसिकली वी शेप रिकवरी की, ठीक है सर, वी शेप रिकवरी की, लेकिन इंडिया ने वी शेप रिकवरी की कैसे? कुछ तो ऐसे काम किए होंगे गवर्नमेंट ने जिसकी वजह से वी शेप रिकवरी हुई है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये इकोनॉमिक सर्वे कह रहा है, ठीक है। तो ग्रेसी, आपका जो क्वेश्चन था कि इंडिया एल शेप रिकवरी की तरफ तो नहीं जा रहा है, नहीं, इंडिया तो वी शेप रिकवरी की तरफ जा रहा है, इसलिए तो चैप्टर 1 में सबसे ज्यादा जो इन्फ्लुएंस है वो वी शेप रिकवरी पे दिया है। तो हम लोग इस बात को लेकर सेटिस्फाई हो सकते हैं कि हाँ भाई चलो <coughs> इंडिया की जो इकोनॉमी है वो अच्छी जा रही है, ठीक है। तो वी शेप रिकवरी हुई कैसे? एक तो जो गरीब कल्याण योजना है जो हम लोगों ने पढ़ा, एक तो गरीब कल्याण योजना लाई गई, ठीक है, तो उसकी वजह से वी शेप रिकवरी आई। अब आपका क्या काम है यहाँ पर सर? आपका काम यह है कि मैंने आपको यह बताया है कि इकोनॉमिक सर्वे में गरीब कल्याण योजना की वजह से वी शेप रिकवरी आई है, तो जो मैंने आपको थोड़ा बहुत बताया पीडीएफ में कि गरीब कल्याण योजना में ये किया गया, आपको भी गरीब कल्याण योजना के बारे में जाके पढ़ाई करनी है। सो ये एक आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हो गया, क्योंकि साल भर तो आपने गरीब कल्याण योजना के बारे में पढ़ा ही है, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे में आ गया तो इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो बढ़ जाती है। तो आपको गरीब कल्याण योजना पे थोड़ा सा ज्यादा ध्यान देना है। Are you getting the point what I am saying, right? दूसरा काम क्या किया गवर्नमेंट ने? मनरेगा के लिए फंड दिए, जो हमने पढ़ लिया पीडीएफ में। इसके अलावा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर दिया, वो भी हमने पढ़ लिया। इसके अलावा गवर्नमेंट ने क्या किया सर? गवर्नमेंट ने आत्मनिर्भर भारत आत्मनिर्भर भारत 2.0 एंड 3.0 लेकर आया। तो आत्मनिर्भर भारत मतलब हमको पता है कि इंडिया में सॉवरेंटी बढ़ानी, इकोनॉमी में एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ानी है, लेकिन 2.0 और 3.0 में और क्या किया है, ये आपका काम है कि आपको पढ़ना है, क्योंकि अब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हो गया क्योंकि ये इकोनॉमिक सर्वे में आया है। ठीक है, इसके अलावा अगर आप एक और स्कीम देखें, पीएमई विद्या, ये एक और स्कीम थी, पीएमई विद्या, पीएमई विद्या। अब सीधी सी बात है, विद्या लिखा है मतलब एजुकेशन से रिलेटेड स्कीम है ये। तो जो बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन तक नहीं पहुंच पा रहे थे पेंडेमिक में, सरकार ने उसके उनके लिए सुविधा की, सरकार ने उनके लिए प्लान बनाया कि भैया इनको ऑनलाइन एजुकेशन हम लोग दिलवाएंगे और जिन टीचर्स को ऑनलाइन पढ़ाने में दिक्कत होती है उनको भी ट्रेन किया जाएगा। ठीक है सर। अब इसके अलावा एक और स्कीम इन्होंने शुरू की थी, मनोदर्पण। मनोदर्पण, MANODARPAN, Manodarpan. Sir नाम से ही समझ में आ रहा है, मन का दर्पण यानी मन का आईना, आपके अंदर जो चल रहा है कुछ दिक्कत है उसको सॉल्व करना है। तो मतलब सीधी सी बात है कि साइकोलॉजिकल सपोर्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो मनोदर्पण स्कीम लाई गई, उसमें जो लोग पेंडेमिक में डिप्रेशन में जा रहे थे सर, उनको साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया, काउंसलर्स की व्यवस्था की गई। तो ये कुछ स्कीम्स हैं जिसकी वजह से वी शेप रिकवरी आई है, तो हमें इस स्कीम को पढ़ना है। Are you getting the point और not guys? ठीक है, आप लोग कनेक्ट कर पा रहे हैं जो मैं आप लोगों से कह रहा हूं? सभी समझ में आ रहा है आप लोगों को? प्लीज एक बार रिप्लाई कर दीजिए, कनेक्ट कर रहे हैं आप सभी लोग मुझसे जो मैं कह रहा हूं? ठीक, चलो ठीक है सर, वेरी गुड। चलिए सर अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग, चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग चैप्टर नंबर 2 पे। अब ये जो चैप्टर नंबर 2 है, ध्यान से पढ़ेंगे इसको। चैप्टर नंबर 2 ये कह रहा है, does growth lead to debt sustainability? Yes, but not vice versa. काफी इंटरेस्टिंग सेंटेंस है, काफी इंटरेस्टिंग सेंटेंस है। इस थीम को समझने की कोशिश करिए कि इकोनॉमिक सर्वे में ये थीम किस बारे में बात कर रही है सर। ध्यान से देखिए, इसमें यह कहा जा रहा है अगर ग्रोथ बढ़ती है, इकोनॉमिक ग्रोथ अगर बढ़ती है तो क्या डेप्ट सस्टेनेबिलिटी बढ़ेगी? जी हाँ बढ़ेगी, लेकिन वाइस वर्सा नहीं होगा। मतलब डेप्ट सस्टेनेबिलिटी बढ़ रही है तो जरूरी नहीं है कि ग्रोथ हो। तो अब आपको पहले इन दोनों चीजों का मतलब समझना पड़ेगा सर। देखिए ग्रोथ तो आपको समझ में आता है कि क्या होता है भैया, इकोनॉमी जो बढ़ती है उसको हम लोग ग्रोथ बोलते हैं, सिंपल। अब यहां पर दो शब्द और हैं, डेप्ट सस्टेनेबिलिटी, तो इनको तोड़ के पढ़ते हैं। डेप्ट का मतलब क्या होता है सर? डेप्ट का मतलब होता है लोन, मतलब उधार। आप अपने दोस्तों से जैसे उधार लेते हैं तो क्या कहलाता है? डेप्ट। तो गवर्नमेंट पे भी तो बहुत सारा उधार होता है। अब डेप्ट सस्टेनेबिलिटी डेप्ट सस्टेनेबिलिटी। डेप्ट सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है कि अगर आप अपना उधार, आप अपना लोन टाइम पे पे बैक कर देते हो, टाइम पे चुका देते हो, टाइम पे सामने वाले को वापस कर देते हो, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं सर? डेप्ट सस्टेनेबिलिटी। ठीक है, मतलब मैंने आपसे 100 रुपए ली, सर आप थोड़ा लेफ्ट पे रखा, हाँ I am so sorry Sheikh, I am so sorry, मैं थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ हो जाता हूँ। ठीक है, तो हाँ क्या कह रहा था, हाँ तो जैसे मान लीजिए मैंने आपसे 10,000 रुपए उधार लिए और मैंने आपको 10,000 रुपए लौटा दिए, तो मैं डेप्ट सस्टेनेबिलिटी में आऊंगा क्योंकि मैंने आपसे जो पैसे लिए थे वो मैंने आपको लौटा दिए। ठीक है, तो ये चैप्टर ये कह रहा है कि अगर इंडिया की ग्रोथ होगी तो क्या इंडिया डेप्ट सस्टेनेबिलिटी को मेंटेन कर पाएगा? इसका मतलब ये कह रहा है कि अगर इंडिया की ग्रोथ होगी तो क्या इंडिया पे जो उधार है वो इंडिया उधार वापस दे पाएगा? हाँ जी सर दे पाएगा, बिल्कुल दे पाएगा, क्योंकि भाई हम पे उधार है तो हमने लोगों से पैसा लिया हुआ है, हमको उस पैसे को लोगों को वापस करना है, चाहे हमने मार्केट से उठाया हो, इंटरनेशनल मार्केट से उठाया हो या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से उठाया हो। Fair enough. तो अगर इंडिया की ग्रोथ होगी तो हमारे पास पैसा आएगा और हमारे पास पैसा आएगा तो हम लोगों का उधार वापस कर देंगे। लेकिन इसका वाइस वर्सा नहीं हो सकता। मतलब अगर हमने लोगों का उधार वापस कर दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी ग्रोथ हो जाएगी। आप इस चीज को समझने की कोशिश करिए ना। मान लीजिए मैंने आपसे 10,000 रुपए लिए और मेरी सैलरी अगले महीने 20,000 बढ़ गई, तो मेरी ग्रोथ हो गई है, मेरे पास पैसे आने लगे, तो वो 20,000 जो मेरी सैलरी बढ़ी है उसमें से मैं आपको 10,000 दे दूंगा ना, तो ग्रोथ हुई है तो डेप्ट सस्टेनेबिलिटी हो गई। लेकिन अगर, क्या मैं ये कह सकता हूं कि अगर मैंने आपको 10,000 रुपए दे दिए तो मेरी सैलरी बढ़ जाएगी? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। मेरी सैलरी बढ़ गई, it's a different situation, और मैंने आपके पैसे उधार दिए, that's a different situation. तो मेरी सैलरी बढ़ गई, उसके बाद मैंने आपका उधार वापस कर दिया, ऐसा पॉसिबल है। लेकिन मैंने ईमानदारी से आपकी उधार वापस कर दी और मेरी उससे सैलरी बढ़ जाए, ये तो कोई रिलेशन ही नहीं बन रहा है sir. Are you getting the point और नॉट? ठीक है, तो अगर ग्रोथ बढ़ती है तो डेप्ट सस्टेनेबिलिटी मेंटेन होगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि डेप्ट सस्टेनेबिलिटी अगर मेंटेन होगी तो ग्रोथ होगी। मतलब ग्रोथ और डेप्ट सस्टेनेबिलिटी का जो रिलेशन है वो वन साइडेड है। इस चीज को आपको समझना पड़ेगा। I hope this is clear. ठीक है सर, चलिए। अच्छा, एक और चीज, इसमें डेप्ट और फिस्कल डेफिसिट में बड़े लोग कंफ्यूज होते हैं सर। डेप्ट एंड फिस्कल डेफिसिट में लोग बड़े कंफ्यूज होते हैं, ठीक है, तो प्लीज इसको क्लियर कर लीजिएगा। फिस्कल डेफिसिट का मतलब क्या होता है? जब हम लोग फिस्कल डेफिसिट की बात करते हैं तो सर हम लोग फाइनेंशियल ईयर की बात करते हैं, है ना।
मान लीजिए एक साल में 1 अप्रैल से 31 मार्च तक गवर्नमेंट ने 100 रुपए कमाए और 110 रुपए खर्च कर दिए, ठीक है ना। गवर्नमेंट ने अगर 100 रुपए कमाए और 110 रुपए क्या कर दिए सर, खर्च कर दिए, तो गवर्नमेंट को नुकसान हुआ ना सर 10 रुपए का। तो गवर्नमेंट अगर कमाती कम है और खर्च ज्यादा करती है, गवर्नमेंट अगर कमाती कम है और खर्च ज्यादा करती है तो ऑब्वियस सी बात है हमेशा नुकसान में जाएगी। तो जब गवर्नमेंट नुकसान में जाती है, ये जो -10 का नुकसान हुआ है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे सर? इसे हम लोग कहेंगे फिस्कल डेफिसिट। Fair enough. तो ये फिस्कल डेफिसिट तो एक साल का हुआ, मान लीजिए 2020 का हुआ, 2019 में भी तो फिस्कल डेफिसिट हुआ होगा, 2018 में भी तो हुआ होगा। 1950 से हमारा बजट आ रहा है ना, आजादी के बाद की अगर बात करें तो 1950 से लेकर 2020 तक ये जो 70 बजट्स आए हैं, इन सारे के सारे फिस्कल डेफिसिट को अगर आप ऐड कर लेते हो, जोड़ लेते हो, तो बन जाती है सर टोटल उधारी पिछले 70 साल में हमारी कितनी हुई है। तो जो हमारी टोटल उधारी हो जाती है उसे हम कहते हैं डेप्ट। तो मान लीजिए मैंने आपसे जनवरी में 10 रुपए लिए, फरवरी में 10 लिए और मार्च में 30 लिए, तो मेरा फिस्कल डेफिसिट मंथली 10 रुपए, लेकिन डेप्ट कितना हो गया मेरा 30 रुपए हो गया, क्योंकि टोटल तो 30 रुपए उधारी हो गई है ना सर, टोटल तो 30 रुपए नुकसान हो चुका है। ठीक है, I hope this is clear. ठीक है, तो ये डेप्ट और फिस्कल डेफिसिट में प्लीज इसका क्लियर रखिएगा सिचुएशन। ठीक, चलिए नेक्स्ट आते हैं। Country's public debt is considered sustainable if government is able to meet all its current and future payments obligation without exceptional financial assistance or going into default. वही कह रहे हैं कि कंट्री का जो डेप्ट है वो सस्टेनेबल कब कहलाएगा? वो तब कहलाएगा जब गवर्नमेंट जितने भी उसके पेमेंट हैं, मतलब उधारी, current payment and future payment, उनको सीधे सीधे साफ सुथरे तरीके से वापस कर देगी बिना किसी की मदद लिए। तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे सर? डेप्ट सस्टेनेबिलिटी। मतलब मेरे को आपको उधारी देनी तो मैं अपने पैसे से ही आपकी उधारी चुका रहा हूं, किसी और से पैसे लेके आपको नहीं दे रहा हूं। ठीक है, for India growth leads to debt sustainability but not vice versa. जो मैंने आपको अभी बताया कि ग्रोथ से डेप्ट सस्टेनेबिलिटी कवर की जा सकती है, लेकिन इसका ऑपोजिट हो जाए नहीं हो सकता। डेप्ट सस्टेनेबिलिटी से ग्रोथ नहीं। शेख रिपीट करना है क्या? कौन सा वाला टॉपिक रिपीट करना है शेख? डेप्ट और फिस्कल डेफिसिट वाला टाइप करके बताइए। ओके ओके, कोई इशू नहीं, रिपीट कर देता। सी, फिस्कल डेफिसिट क्या होता है?
फिस्कल डेफिसिट, ठीक। मान लीजिए शेख आपने 100 रुपए कमाए, ठीक है ना, एक फाइनेंशियल ईयर में आपने 100 रुपए कमाए, लेकिन आपने खर्च कितना कर दिया? 110 रुपए खर्च कर दिए। मतलब कमाए कम और खर्च ज्यादा कर दिए। तो कितना खर्च कर दिया आपने एक्स्ट्रा? -10 रुपीज आपने एक्स्ट्रा खर्च कर दिया, यानी 10 रुपए आप नुकसान में चले गए ना। तो आपने कमाया कम, खर्च ज्यादा किया और नुकसान में चले गए 10 रुपए में। तो ये जो 10 रुपए का नुकसान है ये कहलाएगा आपका फिस्कल डेफिसिट, ठीक सर। लेकिन ये मैं सिर्फ एक साल की बात कर रहा हूं, 1 ईयर की बात कर रहा हूं। हो सकता है कि आपने 2020 में 10 रुपए का फिस्कल डेफिसिट किया हो, लेकिन हो सकता है कि 2019 में आपने 20 रुपए का फिस्कल डेफिसिट किया हो, हो सकता है आपने 2018 में 30 रुपए का फिस्कल डेफिसिट किया हो, हो सकता है कि आपने 2016 में 50 रुपए का फिस्कल डेफिसिट किया हो। तो ये जो ईयरली आप नुकसान कर रहे हो, अपना कम कमा रहे हो, खर्च ज्यादा कर रहे हो, तो उसे फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। लेकिन जितने भी सालों में आपने फिस्कल डेफिसिट जितना भी किया है उन सबको अगर हम टोटल कर लें तो कितना हो गया? 10 रुपए, 30 रुपए, 60, 30 रुपए, 60 रुपए और 50 रुपए। तो यानी टोटल कितना निकल गया सर? 110 रुपए निकल गया, क्योंकि आपके हर साल का फिस्कल डेफिसिट हमने ऐड किया और हमने देखे कि टोटल आपने कितना नुकसान कर दिया। तो टोटल नुकसान सर कितना हो गया आपका? 110 रुपए। तो ये जो टोटल नुकसान हुआ है ना आपका, इसे हम क्या कहेंगे सर? डेप्ट कहेंगे, ठीक। तो गवर्नमेंट का भी ऐसा होता है, एक साल में जो उनका जितना नुकसान हुआ है that is fiscal deficit, total जितना नुकसान हुआ है उसको सर हम लोग क्या कहते हैं? डेप्ट कहते हैं। I hope this is clear. Sheikh अब क्लियर हुआ? चलो cool cool, fair enough fair enough. <clears throat> हाँ तो मैं क्या कह रहा था यार, हाँ तो मैं यही कह रहा था कि जो पब्लिक डेप्ट है वो सस्टेनेबल होता है अगर गवर्नमेंट अपनी सारी की सारी उधारी, फ्यूचर पेमेंट, करंट पेमेंट बिना किसी फाइनेंशियल असिस्टेंट या मदद के पे बैक कर देती है। और इंडिया में यही देखा जाएगा कि अगर ग्रोथ होती है तो डेप्ट सस्टेनेबिलिटी होगी, जो हमने अभी समझा था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि डेप्ट सस्टेनेबिलिटी हो रही है तो ग्रोथ भी होगी ही होगी, ठीक है ना। चलिए इंपॉर्टेंट चीज और देख लेते हैं क्या है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग चैप्टर 2 में। कुछ चीजें इंपॉर्टेंट हैं जो मुझे आप लोगों को बतानी है, जो टर्मिनोलॉजीज चैप्टर 2 में इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। मैं पूरा का पूरा पीडीएफ रिपीट नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं जो बोल बोल के आपको समझा रहा हूं वो पीडीएफ में भी एक्सप्लेन्ड है, ठीक है।
तो आप ये मत समझिएगा कि पीडीएफ में कुछ मिस हो रहा है, पीडीएफ में कुछ मिस नहीं हो रहा है। जो 3-4 सेंटेंसेस मैं स्किप कर रहा हूं वो वही है जो मैं आपको इस वक्त बोल के समझा रहा हूं। तो फिर मैं बोल के अलग समझाऊं, then मैं पीडीएफ में जाऊं तो वो रिपीटेटिव हो जाएगा, टाइम कंज्यूमिंग है बिना मतलब का, ठीक है ना। तो जो स्किप हो रहा है वो वही है जो मैं आपको बोल के समझा रहा हूँ, ठीक है ना, तो उसमें ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम लोग चैप्टर 2 पे हैं, तो चैप्टर 2 में भी हमको कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज दिखी हैं, वो देख लेते हैं हम लोग क्या है, ठीक। <clears throat> Chapter 2 में हमको एक यहाँ पर एक चीज देखने को मिली, एक टर्म देखने को मिली जिसे हम लोग कहते हैं बिजनेस साइकिल। अब सर ये बिजनेस साइकिल क्या होता है? वैसे तो आप लोगों ने बेसिक्स में पढ़ा है, लेकिन फिर भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, एक ग्राफ बना लेते हैं इसके लिए, ठीक है। इकोनॉमी में ग्राफ बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। ये आपका नॉर्मल लेवल है इकोनॉमी का, ये जो बीच वाली लाइन है this is normal, ठीक है ना। ये है आपकी जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट इस तरफ, और ये है सर आपका टाइम। तो बिजनेस साइकिल का क्या मतलब होता है? सी हम सभी को पता है कि बिजनेस में अप्स एंड डाउन्स होते हैं। कुछ टाइम ऐसा होता है जब आप एवरेज लेवल पे इनकम करते हो, कुछ टाइम ऐसा होता है जब आप बहुत ज्यादा अच्छा कमाते हो, कुछ टाइम ऐसा होता है जब आप कम कमाते हो, नुकसान में चले जाते हो। तो जिस तरीके से कोई भी बिजनेसमैन कम या ज्यादा कमाता रहता है, सेम चीज गवर्नमेंट के साथ भी होती है, क्योंकि गवर्नमेंट भी तो बिजनेस करती है ना, गवर्नमेंट भी तो कमर्शियल एक्टिविटीज करती है, तो वो ऊपर नीचे उनका भी इनकम होता रहता है। तो देखिए फॉर एग्जाम्पल यहां पे इस वक्त है, और ये क्या है, ये नॉर्मल लेवल है इनकम का, नॉर्मल इकोनॉमी, जो एवरेज इकोनॉमी चल रही है, ना ज्यादा फायदा है ना ज्यादा नुकसान है, चल रहा है काम, कोई दिक्कत की बात नहीं, ये वो नॉर्मल इकोनॉमी। तो क्या होता है कि जब हम लोग अच्छा बिजनेस करते हैं तो ये ग्राफ ऊपर जाता है सर, ठीक। तो जब ये ग्राफ ऊपर जाता है तो इसे हम कहते हैं पीक, कि भाई इकोनॉमी एकदम अपने पीक पे पहुंच गई, बहुत पैसा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। लेकिन पीक में पहुंचने के बाद फिर इकोनॉमी गिरती भी तो है, और गिरेगी ही, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि जिंदगी भर सबका बिजनेस टॉप पे ही चलता रहेगा। जो ऊपर गया वो नीचे आएगा ही, और जो नीचे गया वो ऊपर जाएगा ही, वक्त बदलेगा ही। तो पीक पे जब इकोनॉमी पहुंचती है, उसके बाद जब वो इकोनॉमी नीचे की तरफ आने लगती है, तो उसे हम लोग कहते हैं सर रिसेशन। क्या कहते हैं सर? रिसेशन, ठीक। तो पीक पे आने के बाद इकोनॉमी गिरती है, नॉर्मल लेवल पे वापस आ जाती है, उसे हम कहते हैं रिसेशन। लेकिन उसके बाद क्या होता है कि इकोनॉमी और गहरे गड्ढे में गिर जाती है, और गहरे गड्ढे में गिर जाती है, मतलब बहुत ही ज्यादा दिक्कत की बात हो गई है, मतलब नॉर्मल से भी आप कम कमा रहे हो, मतलब माइनस में चले गए आप, उधारी में चले गए आप। तो इस सिचुएशन को हम लोग क्या बोलते हैं सर? डिप्रेशन। कि इकोनॉमी में क्या आ गया है?
डिप्रेशन आ गया। और जो सबसे नीचे वाला डिप्रेशन होता है, मतलब सबसे जो हालत खराब हो चुकी है, मतलब इससे ज्यादा नीचे तो गिर ही नहीं सकते, इससे ज्यादा नुकसान तो हो ही नहीं सकता। जैसे यहां पर बोल सकते हैं कि इससे ज्यादा ऊपर तो जा ही नहीं सकते, तो इसको कहते हैं पीक। वैसे जैसे पीक का भी एक हाईएस्ट पॉइंट होता है, डिप्रेशन का भी तो एक लोएस्ट पॉइंट होगा। तो वो जो डिप्रेशन का लोएस्ट पॉइंट होता है उसे कहते हैं ट्रफ। क्या कहते हैं सर? ट्रफ। तो यहां पर ट्रफ देख लिया, अब आप इससे नीचे नहीं जा सकते, इससे ज्यादा नीचे इकोनॉमी नहीं गिर सकते। इसका मतलब है कि अब आपके उठने का टाइम आ गया है। तो डिप्रेशन में जाने के बाद इकोनॉमी जो है वो वापस आती है। तो डिप्रेशन में जाने के बाद जब इकोनॉमी रिकवरी करती है तो उसे हम लोग रिकवरी ही बोलेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं क्या हो रही है सर, रिकवरी। अब जब एक बार रिकवरी होती है तो फिर इकोनॉमी फिर अपने नॉर्मल लेवल से फिर ऊपर की तरफ चली जाती है। तो डिप्रेशन के बाद जब रिकवरी होती है और रिकवरी के बाद फिर इकोनॉमी ऊपर की तरफ आती है, नॉर्मल लेवल से ज्यादा पैसे कमाने लगती है, तो उसे हम कहते हैं एक्सपेंशन। उसे हम क्या कहते हैं सर? एक्सपेंशन। अब ये एक्सपेंशन के बाद क्या होगा? एक्सपेंशन के बाद फिर पीक आएगा, फिर रिसेशन आएगा, फिर डिप्रेशन आएगा, फिर रिकवरी आएगी, फिर एक्सपेंशन आएगा, फिर पीक आएगा, फिर रिसेशन आएगा, फिर डिप्रेशन आएगा। तो ये जो मोशन है ये ऐसे ऐसे चलता ही रहेगा, आप इसे नहीं कंट्रोल कर सकते। अच्छा बुरा टाइम जैसे आता रहता है ना, तो इकोनॉमी में भी अच्छा बुरा टाइम आता रहता है। You can not control it, it's a nature. ठीक। तो ये जो आपको पूरा साइकिल दिख रहा है इसे हम सर क्या कहते हैं? बिजनेस साइकिल कहते हैं। I hope this is clear, right? <clears throat> ठीक, चलिए इसी में चैप्टर 2 में भी कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए आपका डिप्रेशन आ गया, <clears throat> आपकी इकोनॉमी में रिसेशन आ गया, आपकी इकोनॉमी में डिप्रेशन आ गया, तो अब आपको डिप्रेशन से उबरना तो है ही ना, इकोनॉमी से उबरना तो है ही। अब ऐसा नहीं है कि बिजनेस साइकिल है तो अपने आप ही आप लोग उबर जाओगे, नहीं सर, आपको प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ेगा, आपको एफर्ट्स डालनी पड़ेगी। तो जब भी हमें अपनी इकोनॉमी को बूस्ट करना होता है, इकोनॉमी को बूस्ट करना होता है, मतलब इकोनॉमी को रिकवर करना होता है, ठीक है सर, तो हम क्या करते हैं, हमारे पास दो तरीके के ऑप्शंस होते हैं, दो तरीके की पॉलिसीज होती है। एक होती है प्रो साइकिल पॉलिसी, इसको प्लीज रनिंग नोट में लिखते जाइएगा, है ना। एक होती है सर प्रो साइकिल पॉलिसी और एक होती है काउंटर साइकिल पॉलिसी, ठीक सर। तो ये जो आपकी प्रो साइकिल पॉलिसी, ये दोनों पॉलिसी क्या करेंगी सर? ये दोनों पॉलिसी इकोनॉमी को डिप्रेशन से बाहर निकालेंगी, बूम की तरफ लेके आएंगी, है ना। तो जो आपकी प्रो साइकिल पॉलिसी होती है वो क्या करती है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को कम करती है। मतलब गवर्नमेंट बोलती है कि भैया अभी तो पैसा है नहीं हमारे पास, तो हम क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर हम लोग क्या कर रहे हैं सर, कम कर रहे हैं। मतलब खर्चा कम करेगी गवर्नमेंट खुद पे या दूसरी चीजों पे, जो हेलीकॉप्टर से लोग जा रहे हैं या पार्लियामेंट पे करोड़ों खर्च हो रहे हैं, तो खर्चा अपना कम कर देती है, पैसा बचाती है। और क्या बोलती है इसके अलावा, टैक्सेस हम बढ़ा देंगे, तो लोगों से हम ज्यादा पैसा लेंगे तो पैसा आएगा और खुद का खर्चा कम करेंगे तो पैसा बचेगा, तो बहुत ज्यादा पैसा आ जाएगा तो इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा आ जाएगा। Are you getting the point और नॉट? दूसरा, counter cycle policy. Counter cycle policy, counter cycle policy में क्या करती है गवर्नमेंट, उल्टा करती है। गवर्नमेंट अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा देती है। गवर्नमेंट क्या करती है, अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा देती है और टैक्सेस को कम कर देती है। ये भी एक तरीका होता है गवर्नमेंट का कि गवर्नमेंट बोलती है ठीक है, लोग, इकोनॉमी अच्छी नहीं चल रही है ना, लोग इंटरेस्टेड नहीं है ना पैसा खर्च करने में, ठीक है हम लोगों से पैसा खर्च करवाएंगे और हम लोगों को मजबूर करेंगे कि वो अपनी जेब से पैसा निकालें और मार्केट में पैसा डालें। कैसे? तो गवर्नमेंट बोलती है हम अपने टैक्स कम कर देंगे, तो टैक्स कम करेंगे तो लोगों के पास पैसा ज्यादा बचेगा, तो लोगों के पास जब पैसा ज्यादा बचता है तो लोग पैसा ज्यादा खर्च करने लगते हैं। भाई आपकी सैलरी अगर आज 50,000 रुपए है ना, तो आप 50,000 के हिसाब से अपनी लाइफस्टाइल जियोगे, और कल के दिन अगर आपकी सैलरी 1 लाख रुपए हो जाएगी ना, तो आपके खर्चे भी बढ़ जाएंगे। Are you getting the point? जब 50,000 की सैलरी थी तो आप लिवाइस की जीन्स पहनते थे, लेकिन जब आपकी सैलरी 1 लाख हो जाती है ना, तो आपको पेपे की जीन्स चाहिए, पेपे की जीन्स से नीचे उतर ही नहीं रहे हो सर आप, यही होता है, ठीक। तो गवर्नमेंट क्या बोलती है कि टैक्स कम कर देती है, और टैक्स कम कर देती है तो लोगों के पास पैसा ज्यादा बचता है तो वो ज्यादा खर्च करते हैं, और गवर्नमेंट अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा देती है, मतलब और ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर देती है, मतलब और इंफ्रास्ट्रक्चर को बूम कर देती है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर बूम हो जाता है, लोगों के पास का टैक्स भी कम हो गया, पैसा भी बचता है, तो लोग फिर क्या खर्च करना शुरू कर देते हैं, इकोनॉमी में पैसा आना शुरू हो जाता है और इकोनॉमी धीरे धीरे बूम होने लगती है। तो ये दो तरीके होते हैं, pro cycle policy and counter cycle policy, जिससे कि गवर्नमेंट अपनी इकोनॉमी को बचा सकती है। ठीक, एक और टर्म है जो इस चैप्टर 2 में आई थी, फिस्कल मल्टीप्लायर। सिंपल सी डेफिनेशन है, बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। फिस्कल मल्टीप्लायर, फिस्कल मल्टीप्लायर क्या होता है कि जब हम लोग कुछ एक्स्ट्रा फिस्कल स्पेंडिंग करते हैं और बदले में हमें उससे ज्यादा मिल जाता है। देखो फॉर एग्जांपल समझने की कोशिश करो, मान लो इकोनॉमी में अभी डिप्रेशन चल रहा है, मतलब डिप्रेशन तो नहीं बोलूंगा, लेकिन मान लो थोड़ा सा डाउनफॉल आ गया है, ठीक है, मान लीजिए इकोनॉमी में थोड़ा सा डाउनफॉल आ गया, तो मैं एज अ गवर्नमेंट डरा नहीं, मैंने रिस्क लिया, मैंने क्या किया, इन्वेस्टमेंट कर दी। डाउनफॉल चल रहा है लेकिन मैंने क्या कर दिया, इन्वेस्टमेंट कर दी। तो मान लीजिए मैंने इन्वेस्टमेंट कर दी 100 रुपए की, ठीक है ना, 100 रुपए मैंने क्या किए सर, इन्वेस्ट कर दिए, ठीक है ना। ये जो 100 रुपए मैंने इन्वेस्ट किए हैं इकोनॉमी के डाउनफॉल में, इसको मैं बोलूंगा फिस्कल स्पेंडिंग। क्या बोलूंगा मैं इसको? Fiscal spending. Economy के डाउनफॉल में जो मैंने 100 रुपए इन्वेस्ट किए हैं इसको मैं बोलूंगा फिस्कल स्पेंडिंग। रिस्क लेकर कि अभी डाउनफॉल चल रहा है, यहां पे कोई भी इन्वेस्ट नहीं कर रहा है, सब लोग डरे हुए हैं कि सबको नुकसान हो जाएगा पैसे का, तो मैं रिस्क लेता हूं और मैं इन्वेस्टमेंट कर देता हूं, मैं स्पेंड कर देता हूं, ठीक। तो मैंने क्या किया, स्पेंड कर दिया, और मान लो मेरा रिस्क काम कर गया, ठीक है ना, ताश के पत्ते बिछे हुए 3 इक्के आ गए मेरे पास, तो 100 रुपए इन्वेस्ट किया मैंने डाउनफॉल में और मेरे को वापस कितने मिल गए सर, 110 रुपए मिल गए। तो यानी रिस्क मेरा काम कर गया, तो मेरे को सर कितने का फायदा हुआ यहाँ पे, 10 रुपए का फायदा हुआ। ये जो मेरा 10 रुपए का फायदा है ना सर, यही फिस्कल मल्टीप्लायर कहलाएगा। मतलब फिस्कल मल्टीप्लायर एक ऐसा रिस्क जहां पर मैंने इकोनॉमी के डाउनफॉल में इन्वेस्ट किया और वो जो डाउनफॉल में मैंने रिस्क लिया था इन्वेस्टमेंट का, वो सक्सेसफुल हो गया और उस रिस्क ने मुझे बूम दे दिया। So what we call this as fiscal multiplier. I hope this is clear. ठीक है सर, ओके। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग, नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। प्लीज इसको नोट डाउन कर, आप लोगों ने कर लिया, इसको नोट डाउन कर लीजिए अगर आप नहीं किया है तो। चलिए नेक्स्ट आते हैं। सभी लोगों ने नोट डाउन कर लिया इसको, प्लीज एक बार रिप्लाई कर दीजिए, ठीक है। ज्यादा फास्ट तो नहीं हो रहा है ना, इस स्पीड को मेंटेन रख सकता हूं ना मैं, स्लो जाने की तो जरूरत नहीं है। हाँ, आईजीआरडी के बारे में भी बता रहे हैं जॉय, आईजीआरडी के बारे में भी, ठीक है। आईजीआरडी की डेफिनेशन जो है वो बड़ी सिंपल है, ये आईजीआरडी देख लेते हैं। For India growth leads to debt sustainability but not necessarily vice versa, because debt sustainability depends on interest rate growth rate difference. IGRD का मतलब होता है interest rate growth rate difference.
सर इन्वेस्टमेंट करने के बाद अगर प्रॉफिट होता है then only it's multiplier. हाँ जी बिल्कुल स्नेहल, अगर वो मल्टीप्लायर होता है तभी वो फिस्कल मल्टीप्लायर कहलाएगा, अगर वो नहीं होता तो वो नेगेटिव फिस्कल मल्टीप्लायर कहलाता है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट होना जरूरी है, अदरवाइज फिर तो आपका रिस्क गया काम से, है ना। नहीं गोविंदा, जो इन्वेस्टमेंट किया है वो फिस्कल मल्टीप्लायर नहीं है। इन्वेस्टमेंट करने के बाद आपको जितना प्रॉफिट हुआ है ना, जैसे 10 रुपए का प्रॉफिट हुआ तो वो जो 10 रुपए का प्रॉफिट है वो फिस्कल मल्टीप्लायर कहलाया। प्लीज जो हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया है उसे तो हम लोग फिस्कल स्पेंडिंग बोलेंगे ना ब्रो, ठीक, ओके हाँ <clears throat> ठीक। तो आईजीआरडी का मतलब होता है interest rate growth rate differential. इसका मतलब ये होता है कि नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है और नॉमिनल रेट ऑफ ग्रोथ जो होता है उसके बीच का जो डिफरेंस होता है। भाई एक होता है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट तो आपको पता है सर, इंटरेस्ट क्या होता है कि आपने किसी से उधारी ली है तो बदले में आप उसको इंटरेस्ट देते हो, आप उसको ब्याज देते हो, that is interest. और ग्रोथ तो आपको पता ही है। तो आप जो इंटरेस्ट दे रहे हो सामने वाले को और आपकी कंट्री में जो ग्रोथ हो रही है उसके बीच में जो डिफरेंस है, या तो वो नेगेटिव होगा या तो वो पॉजिटिव होगा। पॉजिटिव कैसे होगा? अगर आप इंटरेस्ट कम दे रहे हो और ग्रोथ ज्यादा कर रहे हो तो ये पॉजिटिव हो गई चीज, लेकिन आप इंटरेस्ट बहुत ज्यादा दे रहे हो और ग्रोथ आपकी कम हो रही है तो सर ये नेगेटिव हो गया। तो आपका जो इंटरेस्ट होता है और आपका जो ग्रोथ होता है उसके बीच की जो डिफरेंस होती है, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, उसे सर हम लोग क्या कहते हैं? आईजीआरडी। तो आप सिंपल फॉर्मूला रट सकते हैं, IGRD equals to R minus G, interest rate minus growth. तो हम ये मान के, अब आर माइनस जी इसलिए लिखा है क्योंकि फिलहाल के लिए भैया हम ये मान के चल रहे हैं कि ग्रोथ हमारी एवरेज लेवल पर रहेगी। तो अब इसमें माइनस प्लस में तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आर बड़ा हुआ तो माइनस में आ ही जाएगा, आर छोटा हुआ जी बड़ा हुआ तब भी आप माइनस करोगे तब भी आपका प्लस तो निकल ही जाएगा। तो आईजीआरडी में आप बस ये फॉर्मूला याद रख लीजिए, R minus G, rate of interest minus rate of growth, इतना आपके लिए काफी है, ठीक है। Growth causes debt to become sustainable in countries, higher growth rate, नहीं ये काम करनी है, कोई इशू नहीं, ठीक है। इंडिया में अगर आप देखें, in India GDP growth rates have been greater than interest rate, तो यहां पर आपको क्या मिलता है हमेशा नेगेटिव, इंडिया के केस में नेगेटिव आईजीआरडी देखने को मिलती है।
ठीक, इसमें एक और अच्छी चीज यहां पर आप देख सकते हैं कि इंडिया का जो पब्लिक डेप्ट है, जो ऑब्वियसली हम लोग पब्लिक डेप्ट किससे कंपेयर करते हैं सर, जीडीपी से कंपेयर करते हैं। तो इंडिया का जो पब्लिक डेप्ट है वो सबसे कम है। मतलब अगर आप हाई ग्लोबल डेप्ट लेवल से इंडिया का डेप्ट कंपेयर करते हो तो काफी कम है। मतलब इंडिया ने दूसरे बड़ी बड़ी कंट्रीज के कंपैरिजन में कम उधारी ली हुई है। ठीक है, जो आपकी G20 OECD countries है ना, उसमें सबसे कम डेप्ट इंडिया के पास है। जो ब्रिक नेशंस हैं उसमें भी सबसे कम डेप्ट इंडिया के पास है। और एक मैं आपको अच्छी बात ये बताऊं कि इंडिया पर जितना भी ग्लोबल डेप्ट है, इंडिया पर जितना भी ग्लोबल डेप्ट है उससे ज्यादा इंडिया के पास फॉरेन रिजर्व पड़े हुए हैं। तो इंडिया जो है हमेशा अपने फॉरेन रिजर्व्स को अपने डेप्ट से ऊपर रखता है, मतलब हम जब चाहें अपना पूरा का पूरा डेप्ट चुका सकते हैं। तो इंडिया के लिए उतनी टेंशन वाली बात यहां पर नहीं है। ठीक, अभिषेक सर, डेवलप कंट्री के लिए भी सेम ग्राफ होगा क्या, उसमें भी डिप्रेशन में ग्राफ जाना नेचुरल है? हाँ जी सर बिल्कुल। आप अमेरिका को देख लो, अमेरिका अभी अभी थोड़ी ना डेवलप्ड हुआ है, अमेरिका को तो हम लोग 21st century से डेवलप मान रहे हैं ना। तो 2009 में अमेरिका में डिप्रेशन नहीं आया था जहां पर लोग पूरे के पूरे नौकरी खत्म हो गई थी। और अभी डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे भी तो जो डिप्रेशन तो नहीं आ पाया, लेकिन रिसेशन तो आया ही था। तो डेवलप कंट्री में भी होता है ऐसा, कोई दिक्कत की बात नहीं। आप जर्मनी को देख लीजिए, आप यूके को देख लीजिए, उनकी इकोनॉमी को कितना फर्क पड़ रहा है इस वक्त। हाँ, लॉस को हम लोग बोलेंगे नेगेटिव फिस्कल मल्टीप्लायर ही बोलेंगे। शेख ग्रेस, इनकेस गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कम कर देगी तो उनकी pro cycle policy how it boom the economy, इससे तो रिसेशन में भी रिसेशन होगा। नहीं, यहां पर मैं जो कह रहा हूं गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कम कर देगी, इसका मतलब ये नहीं है कि गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट कम कर देगी। सी, गवर्नमेंट जो अपना बजट बनाती है ना, उसमें अच्छे अच्छे इन्वेस्टमेंट तो करते ही है, लेकिन बकवास तरीके के इन्वेस्टमेंट भी बहुत करती है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा पार्लियामेंट में जो खाना मिलता है वो सब्सिडी वाला मिलता था, गवर्नमेंट ने अभी अभी बंद किया है, ठीक है ना। वहां पे चिकन और मटन की प्लेट भी 25 रुपए की मिलती थी, जो नहीं नहीं करके 800 850 की होनी चाहिए थी। Are you getting the point और नॉट? तो उसमें गवर्नमेंट ने वो अभी सब्सिडी खत्म कर दी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए कि जब आपको इतनी सैलरी हम लोग दे रहे तो फ्री का खाना क्यों खा रहे हो। तो नहीं नहीं करके आप लोगों ने न्यूज में पढ़ा होगा साल के 250 करोड़ रुपए गवर्नमेंट ने बचाए। प्लस पार्लियामेंट के जब सेशन लगते थे तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आते नहीं थे, तो उस वजह से क्या होता था कि सेशंस नहीं लग पाते थे, करोड़ों का नुकसान होता था। तो गवर्नमेंट ने क्या बोल दिया अभी जो पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्टर है कि जो नहीं आएगा उस पर फाइन लगेगा। तो इस तरह से सेशंस जो है वो कंप्लीट होने लगे। करंट अफेयर्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि इस वजह से गवर्नमेंट ने 1500 करोड़ रुपए साल के अपने बचाए हैं। हर मिनिस्टर को कहा गया कि जो बात बात पे आप लोग प्राइवेट हेलीकॉप्टर और प्राइवेट जेट में जाते हो ना दूसरे देशों की यात्रा करने, ये आपको बंद करना पड़ेगा। तो इस तरीके के जो फालतू बकवास तरीके के खर्चे, मैं उन एक्सपेंडिचर की बात कर रहा हूँ। और इन्वेस्टमेंट भी थोड़ा रुक के, मतलब जहां पे श्योरिटी, फेयर इनफ श्योरिटी होगी भैया फायदा होगा तभी इन्वेस्ट करेंगे, नहीं तो नहीं कर रहे, उस तरीके का एक्सपेंडिचर कम कर रहे हैं, ठीक है ना। I hope this is clear.
ओके चलिए ठीक है सर। तो अभी क्या है, दूसरा ही चैप्टर चल रहा है, 1 घंटे की क्लास ऑलरेडी हो चुकी है, तो मैं थोड़ा सा ना स्पीड अप बूस्ट अप करता हूँ, है ना, क्योंकि I am so sorry but दूसरी भी क्लासेस हैं मेरी। I hope you guys understand. Okay चलिए खैर इसको आप पढ़ लीजिएगा, बाकी हम लोग चैप्टर नंबर 3 पे आते हैं। <clears throat> ठीक है, चैप्टर नंबर 3 हम लोग देखते हैं। चैप्टर नंबर 3 की थीम अगर आप लोग देखें, does India's sovereign credit rating reflects its fundamentals. तो इंडिया की सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग के बारे में यहां पर बात की जा रही है। सर देखो, सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग सीधी सी बात है, इसी के बारे में बात कर रहे हैं। ये हमारा मेन टर्म आपको दिख रहा है, sovereign credit rating. Sovereign credit rating का सिंपल सा मतलब ये होता है कि जो इंडिया है उस पे जो लोन है वो उस लोन को पे बैक कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। भाई आपने मुझे 10,000 रुपए उधार दिए, अब मेरी इतनी हैसियत है कि नहीं कि मैं आपको 10,000 रुपए लौटा सकूं या ना लौटा सकूं, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे सर? Sovereign credit rating. तो ये पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। तो अगर मैं आपका उधार लौटा सकता हूं तो मेरी सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग कैसी है सर? पॉजिटिव। अगर मैं नहीं चुका सकता तो सर कैसी है sir? Negative. Are you getting the point और नॉट? ठीक है सर। तो इंडिया की जो सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग है वो सर कैसी है? सर वो पॉजिटिव है। इंडिया की जो क्रेडिट रेटिंग है, सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग है, वो पॉजिटिव है। इंडिया अपना उधार चुका सकती है। प्लीज इसको समझने की कोशिश करिए। अब इंडिया की जो क्रेडिट रेटिंग है वो हमको पता कैसे चला? क्योंकि इंडिया की जो क्रेडिट रेटिंग है, जो सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग है, वो बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन, ऑर्गेनाइजेशन निकालते हैं। लेकिन दो इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन जो हैं उन पे उनकी रिपोर्ट पे सबसे ज्यादा भरोसा किया जाता है। आप लोगों ने नाम सुना होगा, एक है SNP report. SNP report ने इंडिया को BBB- category में रखा है। ये कोई बहुत अच्छी रेटिंग नहीं है अगर आप वेस्टर्न यूरोप या फिर अमेरिकन कंट्रीज से अगर आप कंपेयर करें, लेकिन फिर भी हमारे पास इतना पैसा है इस कैटेगरी के बावजूद कि हम लोग सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग में पॉजिटिव में आते हैं। इसके अलावा अगर आप मूडी की बात करें, मूडी भी एक इकोनॉमिकल इंस्टीट्यूशन है जो रिपोर्ट निकालता है, उसने इंडिया को Baa3 category में रखा है। अब ये इनके कैटेगरी के अलग अलग तरीके हैं, अलग अलग ग्राफ हैं, उनके अलग अलग चार्ट हैं, उसमें घुसने की जरूरत नहीं है हमको। लेकिन ये दो इंडिया के लिए क्रेडिट रेटिंग इकोनॉमिक सर्वे में दी गई है। ठीक है सर। और क्यों दी गई है? इंडिया को पॉजिटिव क्रेडिट रेटिंग में क्यों रखा गया सर? इंडिया को पॉजिटिव क्रेडिट रेटिंग में इसीलिए रखा गया है क्योंकि इंडिया का जो फॉरेन रिजर्व है, जिसको हम लोग फॉरेक्स कहते हैं, वो इंडिया के टोटल डेप्ट से ज्यादा है। इंडिया का जो फॉरेन रिजर्व है वो नई नई करके अभी 600 बिलियन डॉलर पहुंचने वाला है, और जो डेप्ट है वो 550 या 575 बिलियन डॉलर के आसपास है। तो हम लोग पूरा अपना डेप्ट चुका भी देंगे ना, उसके बाद भी 20-25 बिलियन डॉलर हमारे पास बचे रहेंगे। तो हम लोग पॉजिटिव सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग में आएंगे। ठीक है sir. India's willingness to pay the unequal demonstration through its zero sovereign default, वही लिखा है यहाँ पर। क्रेडिट रेटिंग कंपेयर्स किस तरीके, अब ये जो क्रेडिट रेटिंग है वो किस तरीके से कंपेयर होता है, क्रेडिट रेटिंग में देखना पड़ेगा ना क्या, हम जीडीपी ग्रोथ रेट भी देखते हैं, इन्फ्लेशन भी हम लोग देखते हैं, ठीक है। अगर आप लोग सितंबर 2020 में देखें तो जो जीडीपी है वो 4% के आसपास थी। यहां पर आप देखिए इंडिया का जो फॉरेक्स रिजर्व है वो 584 है, ठीक है, 600 के आसपास होने वाला है। जनवरी 2021 की हम लोग बात कर रहे हैं। लेकिन इंडिया का जो टोटल एक्सटर्नल डेप्ट है वो कितना है, 556 बिलियन डॉलर के आसपास है, ठीक है ना। तो ये हो गया सर, मैं इसको मोटा मोटा इंडिया का जो फॉरेक्स है मैं मोटा मोटा ले लेता हूं 585 बिलियन डॉलर, और जो टोटल डेप्ट है उसको मैं कितना ले लेता हूं सर, मोटा मोटा 555 बिलियन डॉलर। तो इंडिया अपना पूरा का पूरा डेप्ट चुका भी देगी ना, तब भी इंडिया का जो फॉरेक्स है, फॉरेक्स रिजर्व है, वो 30 बिलियन डॉलर बचेगा इंडिया के पास। बहुत बड़ी बात है। तो यानी कि सीधी सी बात है ना, इंडिया अपना उधार चुका सकता है, जब बोलोगे तब चुका देंगे एक घंटे के अंदर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक। तो इंडिया का जो फॉरेक्स रिजर्व है वो इंडिया के डेप्ट से ज्यादा है, मतलब जो क्रेडिट सॉवरेन रेटिंग है इंडिया की वो पॉजिटिव है। वेरी सिंपल, सिंपल मैथ्स है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। I hope this is clear, ठीक है सर। चैप्टर 3 में इतना ही था। नेक्स्ट आते हैं सर हम लोग चैप्टर 4 पे। ओके, चैप्टर 4 में कोई बहुत ज्यादा टेक्निकल चीजें नहीं है, अब टेक्निकल चीजें कम है, अब नॉर्मल नॉर्मल इकोनॉमी की चीजें, जितने भी थोड़ी टेक्निकल डेफिनेशन की चीजें थी वो चैप्टर नंबर 3 तक ही थी, ठीक है गाइस। अब आप लोग प्लीज थोड़ा सा तैयार रहेगा। अब मैं थोड़ी सी स्पीड बढ़ा रहा हूँ क्योंकि 3 ही चैप्टर हुए, 7 चैप्टर्स और निपटाने हैं ना। I hope you understand. चलिए चैप्टर 4 पे आते हैं हम लोग, इनइक्वालिटी एंड ग्रोथ, कंफ्लिक्ट और कन्वर्जेंस। तो ये जो हमारा सर चैप्टर 4 है वो इनइक्वालिटी और ग्रोथ की बात करता है। ये चैप्टर इस बारे में बात करता है कि अगर ग्रोथ हो रही है तो जरूरी नहीं है कि इनइक्वालिटी खत्म होगी, या फिर अगर इनइक्वालिटी खत्म हो रही है तो जरूरी नहीं है कि ग्रोथ भी होगी। ग्रोथ होना एक अलग चीज है, इनइक्वालिटी खत्म होना एक अलग चीज है, ठीक है। इसको समझने की कोशिश करते हैं क्योंकि ये जो चैप्टर है इनइक्वालिटी और ग्रोथ के बहाने पूरी तरीके से सिर्फ कैपिटलिज्म की बात कर रहा है, जो पूंजीवाद है उसकी बात कर रहा है। इस चैप्टर में हमें यह बताया गया है कि अगर इंडिया में आपको इक्वालिटी बढ़ानी है प्लस अगर आपको ग्रोथ भी बढ़ानी है तो सर आपको क्या करना पड़ेगा? सर आपको जो रिसोर्सेस इंडिया में हैं उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है रिसोर्सेज जो इंडिया में है उनका डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल लेवल पे करना पड़ेगा। इंडिया में अगर आपको इक्वालिटी बढ़ानी है, ग्रोथ बढ़ानी है, तो इंडिया में जो रिसोर्सेज है उनका डिस्ट्रीब्यूशन आपको इक्वल लेवल पे करना पड़ेगा। और इस लेवल पे होता भी है। कैसे होता है सर? जो अमीर लोग हैं, जो मिलीनियर्स या बिलीनियर्स लोग हैं, वो ज्यादा टैक्स पे करते हैं, गवर्नमेंट उनसे टैक्स लेती है, और वो जो टैक्स लेती है उनसे गवर्नमेंट क्या करती है सर? उनको वेलफेयर स्कीम में डालती है। प्रधानमंत्री जनधन योजना, जल जीवन मिशन, प्रधानमंत्री आवास योजना, गरीब कल्याण योजना। तो ऑब्वियस सी बात है ना कि इन वेलफेयर योजनाओं में जहां पे हम लोगों को घर बना के दे रहे हैं, टॉयलेट बना के दे रहे हैं, उनके घर तक पानी पहुंचा रहे हैं, उनके बच्चों को मुफ्त में शिक्षा दे रहे हैं, लॉकडाउन के टाइम पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू उनको खाना पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको साइकोलॉजिकल सपोर्ट दे रहे हैं, ई संजीवनी ओपीडी नाम की एक योजना ही है जिसमें डॉक्टर से फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीकम्युनिकेशन करवा रहे हैं। तो इन सब में पैसा लगता है ना सर, तो ये पैसा कहाँ से आ रहा है? गवर्नमेंट भी पैसा कमा रही है, पहली चीज तो। दूसरा, जो लोग देश में मिलीनियर बिलियनियर हैं उनसे भी गवर्नमेंट ज्यादा टैक्स ले रही है ना, और उनसे जो टैक्स ले रही है उसी टैक्स को क्या कर रहे हैं हम लोग, गरीबों के कल्याण में डाल रहे हैं। तो बेसिकली क्या किया, अमीर से पैसा लिया, गरीब को दिया। तो इसे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे कि नहीं कहेंगे? बिल्कुल कहेंगे, क्योंकि उसके पास रिसोर्सेज ज्यादा है तो उसके रिसोर्सेज को लिया और उसको दिया जिसके पास रिसोर्सेज नहीं है। तो इससे क्या होगा, इक्वालिटी मेंटेन होगी। दोनों जब एक ही लेवल पे आएंगे, चाहे वो हेल्थ की बात करें या पैसे की बात करें या एजुकेशन की बात करें या लिविंग स्टैंडर्ड की बात करें, जब एक ही लेवल पे आएंगे तो इक्वालिटी आएगी ना उसमें, प्लस देश का ग्रोथ ऐसे होगा ना। Are you getting the point और नॉट? ठीक, तो ये जो चैप्टर है ये डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्रीज का जो ट्रेड है पॉवर्टी से रिलेटेड, उसको एग्जामाइन करने की कोशिश करता है। ठीक है सर, यहां पर एक तो ये चीज इंपॉर्टेंट है कि इक्वालिटी और ग्रोथ में इंडिया का क्या रिलेशन है वो यहां पर देखना जरूरी है। ठीक है, it analyse relationship of growth and inequality with socio economic outcomes. अब ये बोलता है कि अगर आपको ग्रोथ और इक्वालिटी अगर आपको दोनों बढ़ानी है तो आपको बहुत सारी चीजें साथ में बढ़ानी पड़ेगी। आपको हेल्थ इंक्रीज करनी पड़ेगी, आपको एजुकेशन बढ़ाना पड़ेगा, आपको लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ानी पड़ेगी, आपको पर कैपिटा इनकम बढ़ाना पड़ेगा, आपको लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ाना पड़ेगा, आपको इकोनॉमी बढ़ानी पड़ेगी, आपका एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना पड़ेगा। जब ये सारी की सारी चीजें आप बढ़ाओगे ना, तब जाके ग्रोथ और इक्वालिटी आएगी। क्योंकि सिर्फ अगर आपने पर कैपिटा इनकम बढ़ा दी तो उससे इक्वालिटी नहीं आती है। पैसे के अलावा भी जिंदगी में बहुत सारी चीजें हैं जिससे कोई एक आदमी दूसरे आदमी को जज करता है, तो वो जज करने का पैरामीटर खत्म करना है, तभी जाके ग्रोथ और इक्वालिटी आएगी। ठीक है सर, चलिए खैर आगे चलते हैं।
ठीक है, अगेन हेल्थ, इकोनॉमी, एजुकेशन वही लिखा है, but per capita income measure that reflects economic growth has little impact. तो यहाँ पर देखिए यही कहा जा रहा है कि आपको यहाँ पर अगर इक्वालिटी लानी तो हेल्थ, एजुकेशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज्यादा रोल प्ले करता है in comparison of per capita income. तो पर कैपिटा इनकम सिर्फ ग्रोथ ला सकती है, इक्वालिटी नहीं ला सकती। इक्वालिटी लानी तो पर कैपिटा इनकम के साथ आपको जो ये वाला सोशो इकोनॉमिक मैनर है वो भी आपको ऐड करना पड़ेगा। ठीक, ये आप पढ़ सकते हैं, उसी चीज को एक्सप्लेन किया गया है। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Oh I am so sorry, जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन करके बताया उसी के बारे में बताया गया। चैप्टर 4 में इतना ही था, कुछ ज्यादा नहीं है। चैप्टर 4 में कुछ चीजें हैं, एक दो टर्मिनोलॉजीज हैं वो देख लेते हैं प्लीज। चैप्टर 4 में एक टर्मिनोलॉजी जो है जो मुझे इंपॉर्टेंट लगी। चैप्टर 4 में एक टर्मिनोलॉजी जिसका नाम है Gini coefficient. Gini coefficient, Gini coefficient क्या है कि मैंने आपको बताया कि इंडिया में अगर ग्रोथ और इक्वालिटी बढ़ानी है तो हमें क्या करना पड़ेगा सर? इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है या नहीं हो रहा है ये देखना भी तो पड़ेगा। कैसे देखोगे? मेजर करना पड़ेगा चीजों को। Are you getting the point और नॉट? भाई आपने बोल दिया कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है सर रिसोर्सेज का, अरे हमें कैसे पता इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है कि नहीं? हमें कोई पैरामीटर तो दो, हमें कोई डाटा तो दो, हमें कोई ग्राफ तो दो, हमें बताओ तो सही कि तुमने यहां से इतना टैक्स लिया और गरीबों में इस योजना में इतना पैसा डाला। तो एक मेजरमेंट होना चाहिए ना सर, मापने के लिए, नापने के लिए कोई चीज तो चाहिए। तो गिनी कोफिशिएंट वही चीज है। गिनी कोफिशिएंट क्या है? Measurement of distribution of income, measurement of distribution of income. तो आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है इनकम का, वो मेजरमेंट जो, सॉरी डिस्ट्रीब्यूशन जो हो रहा है रिसोर्सेस का, इनकम की जगह इनकम के साथ आप रिसोर्सेस भी लिख सकते हो, one all the same thing. जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है रिसोर्सेस और इनकम का, वो सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, या सही हो रहा तो कितना सही हो रहा है, गलत हो रहा तो कितना गलत हो रहा है, उसका जो मेजरमेंट है उसे हम लोग सर क्या कहते हैं? गिनी कोफिशिएंट। इसमें दो पैरामीटर हैं, 0 से लेकर 1 तक इसमें पॉइंट दिए जाते हैं। अगर आपका एकदम 0 आ गया है मतलब इक्वालिटी आपकी परफेक्ट है। अगर आपका 0 आया है तो आपका मतलब इक्वालिटी जो है वो परफेक्ट है, और अगर आपका 1 आया है तो पूरी तरीके से इनइक्वालिटी फैली हुई है देश में। ठीक है ना, 1 अगर आया है इस मेजरमेंट में, पैरामीटर में, तो इनइक्वालिटी पूरी तरीके से फैली हुई है, और 0 आया है तो मतलब इक्वालिटी पूरी अच्छी है। तो अब 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 से लेके 0.9 तक यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे अगर 0.5 आया स्कोर तो ठीक ठाक है, एवरेज लेवल है, मीडियम लेवल है। 0.3 आया तो अबव एवरेज है, 0.7 आ गया तो बिलो एवरेज है। तो इस तरीके से मेजरमेंट किया जाता है गिनी कोफिशिएंट का। ठीक है सर, चलिए, I hope this is clear. Next chapter पे आते हैं जल्दी से सर, कोई ज्यादा टिपिकल चैप्टर नहीं है। इसमें क्या है कि हेल्थ केयर की बात कर रहा है। अब चलो अच्छी बात है कि पेंडेमिक आ गया है तो हम सभी लोगों को और गवर्नमेंट को ये समझ में आया है कि जो भैया हेल्थ केयर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो ये जो हेल्थ केयर है इसमें बताया गया कि भैया किस तरीके से हम लोग हेल्थ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बढ़ाने की, अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं। 5 की एस्पेक्ट्स आपको इस चैप्टर नंबर 5 में मिलेंगे। पहला कि जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हमें इफेक्टिवली रिस्पॉन्ड करना है फ्यूचर पेंडेमिक्स के लिए, क्योंकि आखिरी पेंडेमिक थोड़ी ना है, इसके बाद भी तो पेंडेमिक्स आएंगे, तो उसके लिए हमें हेल्थ अपना इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार रखना है। इसके अलावा टेलीमेडिसिन भी जरूरी है, जहां पर बेसिकली जो इंटरनेट है उसकी कनेक्टिविटी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर से हो सके। कल के दिन फिर कोई पेंडेमिक आएगा, फिर कोई लॉकडाउन लगेगा, तो लोग थोड़ी ना घर से दोबारा बाहर निकलेंगे दवाई लेने के लिए। घर पे बैठो, फोन करो, इंटरनेट का यूज करो, दवाइयां ऑर्डर करो, सामने वाला दवाइयां घर दे के जाएगा, बात खत्म। तो अब ये इंटरनेट कनेक्टिविटी जो है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर से बढ़नी चाहिए। तुम्हारी तबीयत खराब हो रही है, तुम हॉस्पिटल नहीं जा पा रहे हो, तो कम से कम कनेक्टिविटी के थ्रू रजिस्ट्रेशन तो करवा लो, सामने से आएगा तुमको हॉस्पिटल वाला लेके जाएगा। Are you getting the point और नॉट? ठीक। नेशनल हेल्थ मिशन जो है उस पर ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर अब पुश किया जा रहा है, ठीक है ना। अच्छा, नेशनल हेल्थ मिशन लॉन्च कब हुआ था सर? नेशनल हेल्थ मिशन 2013 में लॉन्च हुआ था। कैसे? इससे पहले नेशनल हेल्थ मिशन से पहले दो अलग अलग नेशनल हेल्थ मिशन थे हमारे। एक था नेशनल रूरल हेल्थ मिशन और एक था हमारा नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन। तो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन और नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन को कंबाइन कर दिया गया, मर्ज कर दिया गया और फाइनली क्या बन गया सर? नेशनल हेल्थ मिशन 2013। ठीक। Increase in public health care spending, ठीक है ना। इसके अलावा हम लोगों ने पब्लिक हेल्थ केयर में भी स्पेंड करना शुरू कर दिया, ठीक है ना। हम लोग पहले कितना करते थे? सिर्फ 1% करते थे, अब हम लोग कितना कर रहे हैं? 2.5 से 3%, टोटल जीडीपी का 2.5 से 3% हम लोग अब हेल्थ पे खर्च कर रहे हैं, ठीक। तो हेल्थ के लिए जो जो काम किए गए हैं बस वो यहाँ पर लिखे जा रहे हैं, नॉट उसके अलावा यहाँ पे कुछ नहीं है ऐसा, ठीक। चैप्टर नंबर 5 में कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं, वो देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट हो सकती है, इसके नोट्स बनाएंगे प्लीज। चैप्टर नंबर 5 में मुझे दो चीजें नहीं मिली जो मुझे लगा कि एक्सप्लेन करनी चाहिए। एक तो मुझे मिला फ्री मार्केट नाम की एक टर्म मिली, फ्री मार्केट।
अब ये फ्री मार्केट टर्म जो है हेल्थ से ही रिलेटेड है। तो फ्री मार्केट क्या होता है? फ्री मार्केट एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे प्योर डिमांड एंड सप्लाई चलता है, प्योर डिमांड एंड सप्लाई चलता है, मतलब नो गवर्नमेंट रेगुलेशन, गवर्नमेंट बीच में आ ही नहीं सकती, मतलब प्योर बिजनेस, प्योर धंधा, जहां पर गवर्नमेंट का कोई रोल ही नहीं है, गवर्नमेंट का कोई लेना देना ही नहीं है, प्रॉपर डिमांड और सप्लाई का खेल चल रहा है, और उसे हम लोग क्या कहते हैं? फ्री मार्केट कहते हैं। अब फ्री मार्केट में तो सर आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे पैसा ही दिख रहा है, कमर्शियलाइजेशन ही दिख रहा है। तो क्या हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को या फिर पूरे के पूरे हेल्थ को एज एन अम्ब्रेला स्कीम हम लेने की इसको कोशिश करते हैं, क्या पूरे के पूरे हेल्थ को हम लोग फ्री मार्केट पे छोड़ सकते हैं सर? नहीं सर, हम लोग नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इस देश में या फिर किसी भी जगह पे हेल्थ मेंटेन करना बहुत ज्यादा महंगा है। तो हम लोग हेल्थ या हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को फ्री मार्केट में नहीं छोड़ सकते, ठीक। तो health should be out of free market phenomena, जहां पर हमें गवर्नमेंट के रेगुलेशन की जरूरत है। तो वो हेल्थ जो है फ्री मार्केट के अंदर नहीं आना चाहिए, वहां पर ये फ्री मार्केट डेफिनेशन आई थी, इसलिए मैंने इसको लिखा है, ठीक है ना। एक स्कीम भी आई यहाँ पर, ई संजीवनी ओपीडी, आप लोगों ने पढ़ा होगा इसके बारे में। ई संजीवनी ओपीडी ये स्कीम है गवर्नमेंट की। इसमें क्या किया है? Doctor to patient telecommunication, doctor to patient telecommunication, मतलब ऐसा है कि अगर किसी पेशेंट को काउंसलर की जरूरत है, डॉक्टर की जरूरत है, बस वो सलाह लेना चाहता है कि भाई मेरे को ऐसा ऐसा हो रहा है, आप मेरे को बताओ मैं क्या करूं, और मेरी हेल्थ हिस्ट्री ऐसी रही है, फैमिली हेल्थ हिस्ट्री ऐसी रही है, तो बार बार पे उसको, बात बात पे उसको हॉस्पिटल जाने की क्या ही जरूरत है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने काउंसलर की व्यवस्था की है जो मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए हैं, डॉक्टर्स की व्यवस्था की है, और वो सीधे सीधे क्या करते हैं, इनको बता देते हैं, फोन करो, पूछो क्या दिक्कत है, प्रॉब्लम सॉल्व, सिंपल। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? ई संजीवनी ओपीडी कहते हैं, ठीक है sir. Oh I am so sorry. चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग चैप्टर 6 पे, process reforms enabling decision making under certainty, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है ये ओवर रेगुलेशन जो है इंडिया का और उसका जो इंपैक्ट पड़ता है उसको यहां पर ये ई संजीवनी रिपीट करना है। ई संजीवनी भाई ऐसा है कि जैसे शेख आपकी तबीयत खराब हो गई है, अब आप घर से बाहर नहीं निकलना चाह रहे हो क्योंकि बाहर का माहौल ठीक नहीं है, बीमार पड़ सकते हो बाहर जाके, तो गवर्नमेंट ने कुछ डॉक्टर्स कुछ काउंसलर्स को अपॉइंट किया है, हेल्पलाइन नंबर दे देंगे आपको और बोलेंगे इस पे फोन कर लो, आप डॉक्टर से घर बैठे बैठे बात कर सकते हो कि मुझे ये दिक्कत है, मेरी हेल्थ हिस्ट्री ये रही है, मेरी फैमिली हेल्थ हिस्ट्री ये रही है, मुझे ये दिक्कत हो रही है। तो ये जो गवर्नमेंट आपको सुविधा देती है उसे हम लोग ई संजीवनी ओपीडी कहते हैं, ठीक सर।
तो अब देखते हैं ये जो चैप्टर है, ये जो इंडिया में जो ओवर रेगुलेशन होता है और उसका जो इफेक्ट पड़ता है डिसीजन मेकिंग में, उसके बारे में बात करता है। ओवर रेगुलेशन का क्या मतलब होता है? देखो तुम लोगों ने ना अपने आसपास जिंदगी में ना अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में ऐसे लोग देखे होंगे जो बहुत ज्यादा सोचते हैं, ओवर थिंक करते हैं। मतलब जैसे कुछ करना है उनको, जैसे कुछ करना चाहते हैं, कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, तो ठीक है आप रिस्क मैनेजमेंट सोच समझ के डिसीजन ले रहे हो, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब आप किसी चीज के बारे में हद से ज्यादा सोचना शुरू कर देते हो ना, तो वो चीज कभी सक्सेसफुल नहीं होती। ठीक है, are you getting the point? कि जैसे मान लीजिए आपको लद्दाख की ट्रिप बनानी है, रोड ट्रिप बनानी है अपने दोस्तों के साथ, तो आप क्या करते हो? सर लास्ट में एक बारी सारी स्कीम्स का नेम बता दीजिएगा जिससे it would be helpful. हाँ सेठ मैं बता दूंगा, don't worry. तो जैसे आपको लेह लद्दाख की ट्रिप बनानी है अपने दोस्तों के साथ, तो हाँ ठीक है, आप दवाइयां रख लोगे, आप अपने साथ टेंट रख लोगे, आप खाने पीने के सामान रख लोगे, आप अपने साथ कैश रख लोगे, आप बाइक्स रख लोगे, लेकिन आप ओवर थिंकिंग नहीं कर सकते ना कि यार अगर हम लोग ट्रैकिंग करने गए पहाड़ से गिर गए तो, किसी का एक्सीडेंट हो गया तो, आसपास हॉस्पिटल हुआ कि नहीं हुआ, हम लोग अगर मर गए तो, अगर वहां पे बर्फ का तूफान आ गया तो मतलब आपने प्लानिंग की अच्छी बात है, लेकिन आप ओवर थिंक करोगे तो आपका प्लान कभी सक्सेसफुल हो ही नहीं पाएगा, फिर तो कभी लद्दाख जा ही नहीं पाओगे। तो गवर्नमेंट में जो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, मतलब ये फाइनेंस मिनिस्ट्री ना खुद का है, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ या कोई भी और टीचर नहीं कहेगा, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री खुद कह रही है कि इंडिया में इकोनॉमी से रिलेटेड जो रेगुलेशंस होते हैं, जो नियम कानून बनाए जाते हैं, वो ओवर रेगुलेटेड है। कुछ ज्यादा ही सोचा जाता है कि अगर ऐसा हो गया तो फिर कैसा करेंगे, ऐसा हो गया तो फिर कैसा करेंगे, मतलब हर पॉसिबल इफेक्ट या फिर हर पॉसिबल कंसिक्वेंसेस के बारे में ओवर थिंकिंग की जाती है। उस वजह से क्या होता है कि चीजों को इंप्लीमेंट होने में टाइम लग जाता है, और इंप्लीमेंट होने में टाइम लग जाता है तब तक क्या होता है, गाड़ी हाथ से निकल चुकी होती है। तो बेसिकली इसमें यह कहा जा रहा है इकोनॉमिक सर्वे में चैप्टर नंबर 6 में कि जो प्रोसेस है रिफॉर्म करने की, रिफॉर्म का मतलब क्या होता है, सुधार करना, ठीक है ना, रिफॉर्म का मतलब क्या होता है, सुधार करना। तो रिफॉर्म करना है बहुत अच्छी बात है, लेकिन रिफॉर्म थोड़ा जल्दी जल्दी करना है। डिसीजन लेने में अगर बहुत ज्यादा टाइम लेंगे ना तो रिफॉर्म करने का मतलब नहीं हो जाएगा, क्योंकि वो जो रिफॉर्म है फिर वो आउटडेटेड हो जाएगा। तो रेगुलेशन करो, बहुत अच्छी बात है, रिफॉर्म करो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इतना भी मत सोचो और इतना भी टाइम मत लो कि गाड़ी ही हाथ से निकल जाए। तो ये एक प्रॉब्लम है जिसके बारे में डिस्कस यहां पर किया जा रहा है कि ओवर रेगुलेशन जो है वो इनइफेक्टिवनेस को शो करती है और प्रोसेस को कहीं ना कहीं पर थोड़ी सी स्लो कर देती है, ठीक है। प्लस इंडिया की जो रेगुलेटरी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है ना, वो रेगुलेटरी या फिर स्टैंडर्ड्स की वजह से नहीं है, बट किसकी वजह से है, लैक ऑफ क्वालिटी की वजह से है, इफेक्टिव एनफोर्समेंट की कमी है उसकी वजह से है। और ये जो इंडिया ओवर रेगुलेटेड इकोनॉमी बन रही है, इसकी वजह से क्या होता है कि जो क्रिटिकल डिसीजंस हमें लेने होते हैं, जो हमें इकोनॉमी के लिए क्रिटिकल डिसीजंस लेने होते हैं, इंडिया उसमें बहुत ज्यादा स्लो पड़ जाता है। उसकी वजह से क्या होता है सर कि हमारी जीडीपी उतनी नहीं हो पाती जितनी हम कोशिश करते हैं, हम उतनी ग्रोथ नहीं कर पाते जितनी हम कोशिश करते हैं। तो इंडिया का जो रेगुलेटरी इकोसिस्टम है, अगर आपको उसको इंप्रूव करना तो क्या करना पड़ेगा सर? आपको ट्रांसपेरेंसी लानी पड़ेगी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में, प्लस आपको जो इंस्टीट्यूशन है उनको थोड़ा सा रैशनल करना पड़ेगा, ठीक है। प्लस बहुत सारे मैकेनिज्म है जिसमें आपको इंप्रूवमेंट लाना पड़ेगा, जैसे बैंक्रप्सी कोड या फिर डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल, इसमें आप लोगों को क्या लाना पड़ेगा? इंप्रूवमेंट लाना पड़ेगा, ठीक। अब ये इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड आया 2016 का, तो सर ये क्या है देखते हैं। ये जो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड है 2016 का, ये ऑब्वियसली मतलब 2016 के एक्ट से ही आया था। देखते हैं क्या है। It is to consolidate existing framework by creating a single law for insolvency and bankruptcy. तो बैंक्रप्सी या इंसॉल्वेंसी से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व करने के आज हमारे पास 10 अलग अलग तरह के तरीके हैं। तो जितने ज्यादा तरीके हमारे पास रहेंगे बैंक्रप्सी को सॉल्व करने के लिए, उतने ही ज्यादा लूप होल्स सामने वाले को मिलेंगे खुद को बचाने के लिए। Are you getting the point और नॉट? जैसे आपका सिलेबस जितना ज्यादा बड़ा होता जाएगा, क्वेश्चन पेपर भी तो उतना कॉम्प्लिकेटेड होता जाएगा, लेकिन सिलेबस कम हो जाएगा तो क्वेश्चन पेपर में जो वैरायटी है क्वेश्चंस की वो थोड़ी सी कम हो जाएगी ना sir. Same goes with bankruptcy. Bankruptcy को सॉल्व करने के अगर आप सामने वाले को 100 तरीके बताओगे तो वो 100 लूप होल्स भी तो ढूंढ लेगा। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला 2016 में, जो 100 तरीके हैं ना इसको खत्म करो, सिंगल तरीका, सिंगल विंडो, सिंगल सॉल्यूशन, ठीक है ना। मतलब जिसे हम लोग क्या कहते हैं सर, वन स्टॉप सॉल्यूशन कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो इंटरेस्ट है लोगों का, बैंक का, गवर्नमेंट का, वो प्रोटेक्ट होता है, ठीक है सर। ये जो चैप्टर नंबर 7 है ये मुझे उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है, तो हम लोग इसको एंड में देख लेंगे। फिलहाल हम लोग चैप्टर नंबर 8 पे आते हैं, क्योंकि फ्रैंकली स्पीकिंग जेन्युइनली मुझे कुछ भी इस चैप्टर में ऐसा नहीं दिखा, सिर्फ रटने वाली चीज थी। ये जो फॉरबेरेंस प्रिवेंट्स हैं, I don't know why it has been included in the chapter, क्योंकि ये जो फॉरबेरेंस प्रिवेंट्स जैसी चीजें हैं वो आपके सिलेबस में भी नहीं है। बट एंड में हम लोग इसको एक बार देख लेंगे अगर टाइम रहा तो। अदरवाइज आप इसको एट अ ग्लांस देख सकते हैं। 2-3 कमिटीज की बात की गई है जो 90s, 80s या 2000s में आई थी। सिर्फ रटने वाली चीजें हैं, नथिंग कंसेप्चुअल, ठीक है। इसको अगर टाइम रहा हमारे पास तो एंड में देख लेंगे। अब वो मैंने भी इसलिए डाला है क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे में चैप्टर नंबर 7 है तो आपको पीडीएफ दिया जाएगा, इसलिए मैंने चैप्टर नंबर 7 डाल दिया, तो अधूरा अधूरा लगता है चैप्टर 7 के बिना। अदरवाइज अगर मेरे हाथ में रहता तो मैं शायद चैप्टर नंबर 7 को इंक्लूड भी नहीं करता। सो ये इंपॉर्टेंट मुझे नहीं लग रहा है, आप चाहें तो एक बार उसको पढ़ के देख सकते हैं, that would be your choice, ठीक है सर। चलिए अब हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट आते हैं हम लोग, that is chapter 8, innovation trending up but needs thrust specially from the private sector. तो सर यहां पर प्राइवेट सेक्टर की बात की जा रही है कि भैया इंडिया की इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए जो इंडियन गवर्नमेंट है अगर हम ना पढ़े तो चलेगा क्या? शेख, मगर मैं जैसे अगर आपकी जगह होता तो मैं एग्जैक्टली तो ये नहीं कहता कि मत पढ़ो, मतलब मैं आपकी जगह होता तो मैं नहीं पढ़ता ऐसा तो नहीं होता, हाँ, लेकिन मैं उसके नोट्स नहीं बनाता और मैं एट अ ग्लांस सिर्फ एक रीडिंग कर लेता। यार मुश्किल से 150 वर्ड्स हैं चैप्टर नंबर 7 में, तो अगर मैं आपकी जगह एग्जाम दे रहा होता तो मैं सिर्फ उसको एक बार पढ़ लेता कि मतलब दिमाग में कहीं रहे, हाँ, लेकिन उसको सिंसियरली नहीं पढ़ता क्योंकि मुझे फ्रैंकली स्पीकिंग उसमें कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं लगा, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं, हाँ मतलब एक आइडिया ले लो, हाँ जी हाँ जी, बस एक आइडिया ले लो आप, वैसा कर सकते हो आप। बस जल्दी खत्म करते हैं क्लास क्योंकि I would be having my next class थोड़े टाइम बाद, ठीक है। ओके <clears throat> हाँ तो क्या कह रहा था मैं? हाँ जी सर, हम यहाँ पे इनोवेशन की बात कर रहे हैं। इनोवेशन तो आपको पता ही है क्या होता है, नई नई चीजें लाना, ठीक है। तो गवर्नमेंट का ये कहना है, यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट की बात की जा रही है, गवर्नमेंट का ये कहना है कि ठीक है भैया, हम लोग तो इनोवेशन ला रहे हैं, हम लोग तो कोशिश कर ही रहे हैं कि इकोनॉमी की ग्रोथ हो, लेकिन प्राइवेट सेक्टर होने के नाते आप भी तो कुछ काम करो, सारा का सारा ठेका हमने थोड़ी ना लेकर रखा है ग्रोथ का, प्राइवेट सेक्टर को भी ग्रोथ करनी पड़ेगी। इंडिया की अगर ग्रोथ होगी तो प्राइवेट सेक्टर की भी ग्रोथ होगी अच्छी खासी। तो उसमें इनोवेशन और प्राइवेट सेक्टर किस तरीके से इंडिया की ग्रोथ में हेल्पफुल हो सकता है, उस बारे में इस चैप्टर में हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक तो नई चीज जो मुझे मतलब अच्छी चीज देखने को मिली जो हर साल मिलती है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। तो इस इंडेक्स के बारे में आप लोग पढ़ लेंगे। सबसे पहली तो बात यह है क्योंकि इंडिया की जो रैंकिंग है इस ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में इंप्रूव हुई है। नाम से ही समझ में आ रहा है कि दुनिया में जितनी भी इकोनॉमी है उनको कंपेयर किया जाता है कि कौन सी कंट्री अपनी इकोनॉमी में ज्यादा से ज्यादा इनोवेशन लाने की कोशिश कर रही है, राइट। तो ये जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है इसको पब्लिश कौन करता है? इसको कॉर्नेल यूनिवर्सिटी, इनसेड और वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, ये तीन लोग मिलके इसको पब्लिश करते हैं। तो ये तो आपको याद रखना ही है पहले, ठीक है। और ये स्टार्ट कब से हुआ था सर? ये 2007 से स्टार्ट हुआ था। और इसमें क्या देखते हैं कि दुनिया में जितनी भी इकोनॉमीज हैं वो अपनी परफॉर्मेंस में, इकोनॉमी की परफॉर्मेंस में किस तरीके का इनोवेशन ला रही हैं उसके बारे में देखा जाता है, ठीक। Research shows that small enterprises research and development activities brought large returns to national economy. बिल्कुल सही बात है। रिपोर्ट्स का ये कहना है इकोनॉमिक सर्वे में भी कि अगर आप स्मॉल एंटरप्राइजेस यानी छोटे बिजनेस, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इन सब में और नई टेक्नोलॉजीज में ज्यादा इन्वेस्ट करते हो तो सीधे सीधे ही आपका इनोवेशन बढ़ाता है। इनोवेशन बढ़ाएगा तो इकोनॉमी अच्छी खासी हो जाएगी। इसमें यह कहा जा रहा है कि अगर आप अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में 10% भी एक्स्ट्रा खर्च करते हो पैसा, तो आपकी जो इकोनॉमी है वो 1.1% से लेकर 1.4% तक बढ़ सकती है, जो काफी हाई जीडीपी ग्रोथ रेट है। अच्छी बात इंडिया के लिए ये है कि 2022 में पूरी दुनिया में जो इकोनॉमी की रैंकिंग हो रही है इनोवेशन की, उसमें पहली बार इंडिया टॉप 50 में आया है। It has happened for the very first time in 2020। ठीक है sir. India performance below expectation in primary secondary education. India की जो परफॉर्मेंस है प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन में थोड़ी सी बिलो रही है एक्सपेक्टेशन से, अगर हम लोग ह्यूमन कैपिटल और रिसर्च की बात करें तो, क्योंकि इंडिया की जो पुअर परफॉर्मेंस रही है वो क्यों रही है, क्योंकि सेकेंडरी एजुकेशन में अगर आप टीचर और स्टूडेंट के बीच का जो परफॉर्मेंस रिलेशन है वो देखें तो अच्छा नहीं माना जा सकता। ठीक है सर, लेकिन ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो इंडिया ने अच्छा परफॉर्म किया है। चलिए सर नेक्स्ट आते हैं हम लोग चैप्टर नंबर 9 पे। जय हो आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना, जय एंड हेल्थ केयर आउटकम्स। ठीक है ना, तो बेसिकली हम लोग यहाँ ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है हेल्थ केयर पे ही डिपेंडेंट है, हेल्थ केयर पे ही बना हुआ है। जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है PMJ, उसके बारे में ही ये बात करता है। तो अगेन ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट स्कीम हो गई जो आपको पढ़नी ही होगी। ठीक है सर, चलिए तो थोड़ा सा देख लेते हैं। अब इस पूरे चैप्टर में स्कीम के अलावा कुछ नहीं था। ABPMJ कब किया गया था लॉन्च इसको सर? 2018 में लॉन्च किया गया था। क्यों किया गया था? National public health insurance fund provide करने के लिए जो लो इनकम लोग हैं, जो गरीब लोग हैं सर, उनको हम लोग क्या करेंगे सर, उसको हम लोग हेल्थ इंश्योरेंस देंगे। बड़ी बात यह है कि 10 करोड़ से ज्यादा परिवारों को यहाँ पर हेल्थ इंश्योरेंस दिया जाएगा। प्लस बड़ी बात यह है कि ये दुनिया की, not India की, दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस की स्कीम है, जो अगेन किसके अंदर आती है? नेशनल हेल्थ पॉलिसी या नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर आती है। इस चैप्टर में सिर्फ यही एक योजना है जो इंपॉर्टेंट थी आपके लिए। ठीक sir, last finally last chapter पे आते हैं सर हम लोग। Chapter number 10, bare necessities. Sir bare necessities का क्या मतलब होता है? बेयर नेसेसिटीज का मतलब होता है आपकी बेसिक नेसेसिटी, मतलब घर, पानी, बिजली, टॉयलेट, कुकिंग फ्यूल वगैरह वगैरह। इसको हम लोग बेयर नेसेसिटीज बोलते हैं। तो बेयर नेसेसिटीज में इंडिया कहां खड़ा होता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है वो बेयर नेसेसिटी के बारे में बात करता है। अब बेयर नेसेसिटी के बारे में कैसे बात करेगा, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्ट्री इकोनॉमिक सर्वे के अंडर ही, जो ये हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, फाइनेंस मिनिस्ट्री इकोनॉमिक सर्वे के अंडर ही एक इंडेक्स निकालती है जिसका नाम है बेयर नेसेसिटी इंडेक्स। इसमें हम लोग रूरल रीजन भी लेते हैं, इसमें हम लोग अर्बन रीजन भी लेते हैं और ऑल इंडिया लेवल का रीजन भी लेते हैं कि अर्बन लेवल पे बेयर नेसेसिटी इंडेक्स में कौन सा स्टेट या कौन सा शहर या कौन सा गांव किस लेवल पे आ रहा है, मतलब किस शहर या किस स्टेट में जो बेसिक नेसेसिटीज हैं कितनी प्रोवाइड की जा रही हैं, कितनी प्रोवाइड नहीं की जा रही हैं।
तो बेयर नेसेसिटीज में क्या आएगा सर आपका? हाउसिंग आएगा, पीने का पानी आएगा, सैनिटेशन आएगा, इलेक्ट्रिसिटी आएगी, क्लीन कुकिंग फ्यूल आएगा। ठीक है सर। तो अगर आप बेयर नेसेसिटीज में देखें कि कौन कौन से स्टेट्स ने इंप्रूव किया है 2018-2012 का अगर आप कंपैरिजन देखें तो सबसे ज्यादा जो बेयर नेसेसिटीज आपको मिलेंगी वो केरला में मिलेंगी सबसे ज्यादा, नंबर 2 पंजाब, नंबर 3 हरियाणा और नंबर 4 गुजरात। मतलब इन चार स्टेट्स में जो है बेयर नेसेसिटी सबसे अच्छी है, मतलब जो बेसिक फैसिलिटीज हैं वो काफी अच्छी हैं। और अगर आप लोएस्ट देखते हैं तो सबसे कम बेयर नेसेसिटीज आपको उड़ीसा में मिलेगी, झारखंड में मिलेगी, बंगाल में मिलेगी और त्रिपुरा में मिलेगी। मतलब ये जो ऊपर वाले स्टेट्स हैं इनकी हालत बहुत अच्छी है सर, बेसिक नेसेसिटीज अच्छी है। ये जो सर नीचे वाले स्टेट्स है सर इनकी हालत बहुत ज्यादा खराब है, इनको इंप्रूवमेंट की जरूरत है। अब अगर आपको इंप्रूवमेंट करना है, बेयर नेसेसिटीज में आपको इंप्रूवमेंट करना है, आपको उनको घर दिलवाना है, आपको उनको कुकिंग फ्यूल दिलवाना है, आपको उनको पानी दिलवाना है, आपको उनको बिजली दिलवाना है, तो काम किसका है सर? ये काम गवर्नमेंट का है। इस चीज को आप चैप्टर नंबर 1 से कनेक्ट करिए कि जो भी चैलेंजेस आते हैं उसके लिए दो तरीके के हमारे पास सॉल्यूशन रहते हैं, एक टूल्स और एक पॉलिसी मेकिंग। तो पॉलिसी मेकिंग कौन करेगा? गवर्नमेंट करेगी। ये भी तो हमारा चैलेंज है। तो इन चैलेंजेस को सॉल्व करने के लिए इकोनॉमिक सर्वे ने जो टॉप स्कीम्स दी हैं, जो वो स्कीम्स जिन्होंने सबसे ज्यादा जो इफेक्टिव रही हैं इन चैलेंजेस को खत्म करने में, उन स्कीम्स के बारे में 2 मिनट देख लेते हैं। सबसे पहले Swachh Bharat mission rural and urban, मुझे आपको इसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है। स्वच्छ भारत मिशन हम प्रधानमंत्री ने चलाया था, ठीक है, कि भैया अर्बन लेवल हो या फिर लोकल लेवल हो, हमको साफ सफाई रखनी है। तो इसके बारे में आपके पास आधे पेज के नोट्स तैयार रहने चाहिए हमेशा, क्योंकि ये देखो इंपॉर्टेंट तो ये हमेशा से थी ये सारी स्कीम जो हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन अब ये इकोनॉमिक सर्वे में आ गई ना, तो इसको गवर्नमेंट ने खुद बनाया हुआ है। तो गवर्नमेंट ने खुद बनाया मतलब गवर्नमेंट के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, तो upsc के लिए सच में इंपॉर्टेंट हो जाएंगी। ठीक, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना। इसके भी आपके पास नोट्स तैयार होने चाहिए। अब प्रधानमंत्री आवास योजना में हम लोग अगर देखें तो प्रधानमंत्री आवास योजना में हम लोग क्या देखते हैं कि अफोर्डेबल हाउसिंग, हम लोगों ने टारगेट रखा था ना कि 2022 तक हम हर एक गरीब को पक्का मकान उसके लिए बना के देंगे। ठीक है, तो प्रधानमंत्री आवास योजना में हम लोगों ने यही कहा था, here you can see कि 2022 तक हम लोगों को जो अर्बन पुअर हैं उनके लिए टारगेट रखा था कि 2 करोड़ घर बना के देंगे, यानी कि बेसिकली 2 करोड़ गरीब परिवारों को, 2 करोड़ गरीब परिवारों को हम लोग देंगे घर बना के 2022 तक। अब अगर आप ये वाली स्कीम देखते हो प्रधानमंत्री आवास योजना, तो दो कंपोनेंट आपको इसके देखने को मिलते हैं, एक प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन और एक प्रधानमंत्री, ये अर्बन जो है वो अर्बन पुअर के लिए रहेगा, और दूसरा कंपोनेंट है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण जो रूरल पुअर है। तो शहर में रहने वाले गरीबों के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, गांव में रहने वाले गरीबों के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। ठीक है, तो दो कंपोनेंट है, ये आपके पास इसके नोट्स तैयार होने चाहिए। आप चाहें तो अपने मन से इसमें एडअप कर सकते हैं, फेयर इनफ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है सर, अब ये जो स्कीम है ये जो क्या क्या इंश्योर करती है कि भाई इसमें प्रधानमंत्री, जैसे आप घर बना के दे रहे हो तो सिर्फ ऐसे थोड़ा चार दीवारी थोड़ी ना खड़ी करके दे दोगे आप, तो उसमें क्या करोगे आप, सीधी सी बात है कि आप उसमें टॉयलेट भी बनवा के दोगे, ठीक है ना। सौभाग्य योजना नाम की एक योजना है गवर्नमेंट की, जिसमें कंप्लीट इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाता है, बिजली हर घर पहुंचाई जाती है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना में सीधी सी बात है, गवर्नमेंट जब घर बना के दे रही है तो टॉयलेट तो बना के देगी ना, बिजली तो वहां पे देगी ही ना, नहीं तो आदमी बोलेगा भैया अंधेरे में तुमने छोड़ दिए बंद कमरे में, तो ये झोपड़ी और घर मेरे लिए तो एक ही हो गया। तो यहाँ पे सौभाग्य योजना के तहत बिजली भी वहां पर देगी। उज्ज्वला योजना जो है जिसमें एलपीजी सिलेंडर दिया जाता है, जैसे अभी उज्ज्वला योजना 2.0 आ गई है, ठीक है, उज्ज्वला योजना 2.0 के बारे में भी बात करेंगे। तो उज्ज्वला योजना में गैस का भी कनेक्शन दिया जा रहा है, प्लस जो जल जीवन मिशन है उसमें जो हर घर में नल से पीने का पानी पहुंचना चाहिए वो भी प्रधानमंत्री आवास योजना के अंडर आ रहा है। प्लस जिन लोगों का घर बनाया जा रहा है उनको जन धन योजना में बैंक में उनके अकाउंट्स भी खुलवाए जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या किया गया है, बेयर नेसेसिटीज जो हैं उनके चैलेंजेस को दूर करने के लिए बेयर नेसेसिटीज में जो जो चीजें आती हैं उनके लिए अलग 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 योजना बनाई गई और उन सारी अलग अलग योजनाओं को एक साथ कंबाइंड किया गया, एक दूसरे से कनेक्ट किया गया और बेयर नेसेसिटीज में इंप्रूवमेंट लाया गया। आप समझने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे upsc का सिलेबस है पॉलिटी, इकोनॉमी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, आप इनको अलग अलग पढ़ते हो, फिर एंड में जाके कनेक्ट कर देते हो और जीएस पेपर 1 2 3 4 में सारे के मेंस के आंसर एक साथ लिख के लाते हो। गवर्नमेंट ने भी यही किया, प्रॉब्लम्स देखी, सबकी स्कीम्स निकाली अलग अलग और सारी अलग अलग स्कीम्स को कनेक्ट कर दिया और एक साथ इंप्लीमेंट कर दिया, तो बेयर नेसेसिटी इंडेक्स एकदम से ऊपर उठ गया। I hope you are getting what I am saying, right? ठीक है, चलो नेक्स्ट आते हैं हम लोग जल जीवन मिशन पे, JJM के इसके नाम से हम लोग जानते हैं। बस सिंपल सा है कि हर घर में जो नल से पीने का पानी पहुंचना चाहिए, कब तक सर? 2024 तक। कहां पे? जो ग्रामीण इंडिया है, जो रूरल इंडिया है, रूरल इंडिया में जितने भी घर हैं 2024 तक हर घर में नल से पीने का पानी पहुंचना चाहिए। अब इसमें जो वाटर कंजर्वेशन है वो भी इंप्लीमेंट किया जाएगा, जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग है वो भी इंप्लीमेंट किया जाएगा। अब गवर्नमेंट जब बोल रही जब नल से पानी पहुंचा ही रहे हैं तो थोड़ा एनवायरमेंट के लिए भी अच्छा कर ही देते हैं। प्लस नेक्स्ट, सहज बिजली हर घर योजना, सौभाग्य के नाम से इसको जानते हैं हम लोग, 2017 में। इसमें क्या किया जाता है कि हाउस होल्ड में जो इलेक्ट्रिसिटी है वो प्रोवाइड करवाई जाती है। तो इसको हम लोग प्रधानमंत्री आवास योजना से कनेक्ट कर नहीं देंगे कि भैया घर बना के दे रहे हैं तो बिजली भी ले ही लो। और प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के बारे में तो आपको पता ही है कि वो जो गैस सिलेंडर है वो प्रोवाइड करवाया जाता है। अब ये जो उज्ज्वला स्कीम है, उज्ज्वला का 2.0 वर्जन भी लाया गया। इसमें क्या होता था, जो 1.0 वर्जन था उसमें क्या है कि अपना वो एड्रेस प्रूफ का रजिस्ट्रेशन देना पड़ता था कि भाई मान लो कोई माइग्रेशन वर्कर है, वो छत्तीसगढ़ से महाराष्ट्र काम करने गया है, तो वो अपना एड्रेस प्रूफ कैसे देगा, क्योंकि एड्रेस प्रूफ तो उसका छत्तीसगढ़ का है। तो फिर महाराष्ट्र में जाके उज्ज्वला स्कीम में उसको दिक्कत होती थी। तो 2.0 में क्या बोला कि आप सिर्फ अपना आधार कार्ड जमा कर दो, फोटोकॉपी, आपको एड्रेस प्रूफ देने की जरूरत नहीं है, बिना एड्रेस प्रूफ के भी आपको गैस सिलेंडर आपके घर पे मिल जाएगा। तो ये था हमारा इकोनॉमिक सर्वे सर, जो आप लोगों की प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट था। चैप्टर नंबर 1 से लेके 10 तक। चैप्टर नंबर जो 7 है उसको एट अ ग्लांस देख लीजिएगा। मैं ये भी नहीं बोलूंगा कि एकदम रट लो उसको, घोट लो, और मैं ये भी नहीं बोलूंगा कि पूरा छोड़ दो, एक बार पढ़ के छोड़ देना, दिमाग में बस रहना चाहिए, ठीक है। रिस्क मत लेना, एक बार पढ़ लीजिएगा, आइडिया हो जाए आपको, ठीक है। इसके अलावा चैप्टर नंबर 1 से लेके 10 तक का ये जो पीडीएफ है ये आपको मिल जाएगा, जो मैंने ये नोट्स में बनाए हुए हैं। I hope कि आप लोगों ने इसको, हाँ एक मिनट, सॉरी, ये जो नोट्स हैं ये आप लोगों ने, I hope कि आप लोगों ने नोट किया होगा। उसको रनिंग नोट को अपने पास रखिएगा, उसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है वो काम की है, और ये पीडीएफ मिल जाएगा। अब आपको ये जैसे ही पीडीएफ मिलता है और ये जो रनिंग नोट्स हैं, आप इसको 1-2 दिन का टाइम लीजिए, आप इसको पढ़िए। अगर आपको किसी भी तरीके के डाउट्स आते हैं तो आप एडमिनिस्ट्रेशन से कांटेक्ट करिएगा। अगर कोई डाउट्स आते हैं, मतलब अगर किसी के एक हाथ डाउट्स ही आए हैं तो मैं फोन पे या फिर व्हाट्सएप के थ्रू उन डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। लेकिन मान लीजिए अगर कुछ ज्यादा ही डाउट्स निकल जाते हैं हर स्टूडेंट के लिए, सो हम लोग आने वाले 2-3 दिन में 1-1.5 घंटे की एक डाउट सेशन की जो क्लास है वो अलग से कंडक्ट कर लेंगे। इसमें जो स्कीम्स आई हैं प्लीज वो भी याद रखिएगा, जिस थीम पे चैप्टर्स बने हैं उनको भी याद रखिएगा, प्लस जो टर्मिनोलॉजीज मैंने आपको अलग से लिखवाई है नोटपैड पे उनको भी ध्यान रखिएगा। और जो आप पढ़ रहे हैं स्कीम या टर्मिनोलॉजीज उसके बारे में थोड़ा सा और पढ़ने की कोशिश करिएगा, अपने लेवल पे कुछ और एडअप करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। सो फाइनली इसको ध्यान से you just have to study, और डाउट्स अगर निकले एडमिनिस्ट्रेशन से कांटेक्ट करिए, या तो व्हाट्सएप या टेलीफोन के थ्रू कर दूंगा। अगर ज्यादा डाउट्स निकले तो एक हम लोग डाउट सेशन अलग से रख लेंगे, ठीक है, क्योंकि आप लोग भी अभी।